Novels Forever में खुश आमदीद। नावल नमल, जिसकी राइटर है निमरा अहमद, उसकी ये पंद्रहवीं एपिसोड है, जिसका आठवां बाब मैं गारत कर का हिस्सा अव्वल और उसका ये सेकंड पार्ट है। और होप सो कि आप लोगों को ये नावल अच्छा लग रहा होगा और आप लोग इस चीज़ को पसंद भी कर रहे होंगे जो नावल मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर रही हूँ। टाइम ड्यूरेशन इतना ही हो सकता है क्योंकि हर बाब को मैंने दो पार्ट्स में कन्वर्ट किया है और इससे ज़्यादा तो मैं आप लोगों के लिए कुछ नहीं कर सकती ना। तो अब इसका पास्ट स्टार्ट हो रहा है दोबारा से और हमें पता चलेगा कि डेढ़ साल पहले क्या हुआ है और किस तरह से औरंगज़ेब की डेथ होती है, ठीक है। अब उसकी डेथ नेचुरल होती है या उसका कत्ल होता है, ये तो हमें पढ़ने के बाद पता चलेगा। वैसे मैं बता दूँ कि उसका मर्डर होता है और वो कैसे होता है, किस तरह से होता है, तो ये तो हमें पढ़ने के बाद ही पता चलेगा। तो आइए, वैसे मुझे पता है कि वो किस तरह से होता है, मेरा दिल कर रहा है आप लोगों का सारा सस्पेंस ख़राब कर दूँ, बट खैर मैं नहीं करती। चलो छोड़ो यार, चलो अभी हम स्टार्ट करते हैं इस एपिसोड को बगैर किसी देर के। कोई है रंग, कोई रोशनी, कोई खुशबू, जुदा जुदा है तासुर हर एक लम्हे का। मौजूदा दिन से डेढ़ साल कबल कसरे कारदार में वो शाम बहुत से रंगों, कहकों और चहल पहल के साथ उतर रही थी। मैरी एनजीओ ट्रे उठाए मुस्कुराती हुई सीढ़ियाँ चढ़ रही थी। उसके अकब में नीचे काफ़ी आवाज़ें आ रही थी, जैसे मेहमान आए हों। वो ऊपर आई और हाशिम के कमरे के सामने रुकी। दरवाज़ा अध खुला था। ड्रेसिंग मिरर के सामने खड़े सादी और हाशिम की पुश्त झलक रही थी। सादी कुछ कह रहा था और हाशिम मुस्कुरा कर सुनता कफ लिंक्स पहन रहा था। मैरी ने दरवाज़ा बजाया, वो दोनों मुड़े। उसने ज़रा सा सर अंदर किया। सर, आपको कारदार साहब नीचे बुला रहे हैं। मैं बस तैयार हूँ। उसने दूसरा कफलिंक उठाकर पहनते हुए खुद को आईने में देखा। वो मुस्कुराकर सर हिलाती वापस मुड़ गई। सादी ने वापस उसे देखा। वो ऑफिस से अभी आया था और चूँकि सादी की पूरी फैमिली डिनर पे मदऊ थी, इसीलिए वो आते साथ ही जल्दी जल्दी डिनर के लिए तैयार हो रहा था। नीचे सब खाना शुरू करने के लिए उसके मुंतज़िर थे। सादी बुलाने आया और फिर वहीं खड़ा हो गया, यहाँ तक कि मैरी को भेजना भेजा गया। मुझे डिनर का पता होता तो मैं जल्दी आ जाता। शायरी बताना भूल गई थी। उसने परफ्यूम उठाकर कैप उतारते आईने में अपना अक्स देखते हुए कहा, सो तुम्हारी बहन ने बोर्ड टॉप किया है। हम्म उसने डिनर की वजह फिर से पूछी। जी, मगर वो तो पुरानी बात हो गई। अब तो एंट्री टेस्ट का रिज़ल्ट भी आ गया है और जब अंकल को उसके इंजीनियरिंग में एडमिशन का इल्म हुआ तो उन्होंने हमें डिनर पे मदऊ कर लिया। परफ्यूम का स्प्रे करते हाशिम ने मुस्कुराकर सादी को देखा। वो स्याह कोट और सफ़ेद शर्ट में मलबूस था। बाल पहले से छोटे थे और चेहरे की मतानत और संजीदगी बढ़ चुकी थी। अंदाज़ अभी भी मासूम था।
बोलते बोलते सादी रुका, सांस अंदर को खींचा, फिर सताइशी अंदाज में हाशिम को देखा। कितना अच्छा परफ्यूम है। सो तो है, हाशिम ने मुस्कुराकर आईने में खुद को देखते गर्दन पे एक और स्प्रे किया, फिर कैप उठाई, शीशी पे चढ़ाई, शीशी को डब्बी में डाला और सादी की तरफ बढ़ाया। अब ये तुम्हारा है। वो एकदम बदक के पीछे हुआ, हाथ उठाकर जल्दी से नफ़ी में सर हिलाने लगा। नहीं नहीं हाशिम भाई, मैं इसलिए तो नहीं कह रहा था। रख लो यार। नहीं प्लीज़, मेरा ये मतलब नहीं था। वो इतना शर्मिंदा था कि हद नहीं। अगर आप इस तरह करेंगे तो मैं दोबारा कभी आपकी किसी चीज़ की तारीफ़ नहीं कर सकूँगा। हाशिम ने उसकी पूरी बात तसल्ली से सुनी, फिर सर हिलाया और परफ्यूम की डिब्बी उसके कोट की जेब में डाल दी। मुझसे बहस में तुम कभी नहीं जीत सकते, सो कोशिश क्यों करते हो? चलो नीचे, सब इंतज़ार कर रहे होंगे। उसका कंधा थपथपाकर वो दरवाजे की तरफ बढ़ गया। बेहद खफत से खड़े सादी ने खुद को दस दफ़ा कोसा, मगर अब वो तोहफ़ा वापस नहीं कर सकता था और फिर कमरे पे एक सरसरी नज़र डालता वापस पलटा। इन चंद मिनटों में भी उसने महसूस कर लिया था कि वहाँ शहरीन की कोई चीज़ नहीं रखी थी। वो गालिबन मुख्तलिफ़ कमरों में रह रहे थे। शहरीन बताना नहीं भूली थी, वो एक दूसरे से बात तक नहीं करते थे और ये सबको पता था। वो दोनों इकट्ठे सीढ़ियाँ उतर रहे थे जब हाशिम ने सरसरी से सवाल किया, फारिस कैसा है, मुलाकात हुई? जी, बस एक दो बार ही मिलने जेल जा सका हूँ। आपको तो पता है, इंग्लैंड से वापस आने के बाद इन तीन चार माह में मैं जॉब वगैरह में बहुत मसरूफ़ था। हम्म, उसका केस कैसा जा रहा है? वकील से मिला था, वो तो उम्मीद दिला रहा है कि चंद माह में उनको बरी करवा लेगा, है ना? कदर उम्मीद से हाशिम को देखा, वो ज़बरदस्ती मुस्कुरा दिया। बिल्कुल। और दोनों आगे बढ़ते आए। ड्राइंग रूम में रोशनियों की बरसात थी गोया। फानूस, मेज़ की मोमबत्तियां सब जल रहा था। सरबराही कुर्सी पे औरंगज़ेब कारदार विराजमान थे। दाएं हाथ जवाहरात थी और बाएं हाथ की पहली कुर्सी खाली थी। हाशिम ने वही कुर्सी संभालते हुए औरंगज़ेब की सीध में दूसरी सरबराही कुर्सी पर बैठी हनीन को देखा, जिसको वो ज़ुमर के हादसे के बाद यानी ढाई साल बाद अब देख रहा था। उसकी ऐनक माथे पे कटे और बाल बैंड लगे खुले बाल वैसे ही थे, अलबत्ता कद काफ़ी लंबा हो गया था और एतमाद पहले से बढ़ गया था। मुबारक हो हनीन, मुस्कुराकर कहते हुए वो फ़ौरन नैपकन फैलाने लगा। उसे मालूम था हनीन कड़वे मुंह से thanks कहकर रुख फेर लेगी और ऐसा ही हुआ। वो अलीशा वाला बुग़्ज़ अभी तक दिल में रखे हुए थी। आप अपने छोटे बेटे को नहीं लाई? सादी भी बैठ गया तो जवाहरात गर्दन मोड़कर साथ बैठी नुदरत से पूछने लगी। उसके दोस्त की सालगिरह थी, उसको वहाँ ड्रॉप करके हम आए हैं। नुदरत फीका सा मुस्कुरा दी। उनके मुकाबिल बैठी शहरीन सबसे बेनियाज मोबाइल पे बटन दबा रही थी। साथ मौजूद नौशेरवां बेजार लग रहा था, गोया ज़बरदस्ती बिठाया गया हो। तुम बाहर पढ़ने क्यों नहीं जाती? हम्म? औरंगज़ेब ने अपनी सीट में बैठी हनीन को मुखातिब किया। मुलाजिम अब आखिरी लवाजमात मेज़ पे रख रहे थे।
मास्टर्स के लिए बाहर जाऊंगी। वो इश्तिहा अंगेज़ चीज़ों को ना देखने की भरपूर कोशिश कर रही थी। ओके, खाना शुरू करते हैं। हनीन तुम शुरू करो। औरंगज़ेब ने उसे इशारा किया। वो लम्हे भर को रुकी। अमरीकी ड्रामे याद करने की कोशिश की। ये गोरा टाइप लोग खाने के शुरू में क्या करते हैं? टोस्ट ग्रेस हनीन को बहुत अच्छा कुरान आता है तर्जुमे के साथ। सादी ने खनखार कर उसे देखा। वो चौंक कर उसकी तरफ मुतवज्जह हुई। हना, तुम थोड़ा सा कुरान सुना दो और फिर खाना शुरू करो। हनी ने पहले सादी को देखा, फिर औरंगज़ेब समेत मुंतज़िर नज़रों से उसे तकते लोगों को। हम ओके, एक आयत पढ़ देती हूँ। उसने दुपट्टा सर पर जमाया, एक खफा नज़र भाई पे डाली और बज़ाहिर मुस्कुरा कर दुआ के लिए हाथ उठाए। अल्लाह ताला ने फरमाया है सूरत अल मुरसलात में, खाओ और पियो खूब मज़े से बवजह इसके जो अमाल तुमने किए हैं। चेहरे पे दोनों हाथ फेरे। औरंगज़ेब को तर्जमा मालूम न था, बस सर हिलाकर हम्म गुड कहा और खाने का आगाज़ करने लगे। हनीन ने मुस्कुराती आंखें घुमाकर भाई को देखा जो ज़ब से उफ करके रह गया। आयत भी अपने मतलब की याद थी कट्टो बेगम को, मगर उसके उफ से बेनियाज वो डिशेस में से चुन कर चीज़ें अपनी प्लेट में भर रही थी। खाने के दरमियान में ही शेरू कुर्सी धकेल कर उठ खड़ा हुआ। औरंगज़ेब ने सवालिया नज़रों से उसे देखा तो वो मैं सैर हो चुका हूँ कहकर लाउंज की तरफ चला गया। सादी ने रुक कर उसे देखा। उसने जाते जाते भी एक उकताई हुई नज़र सादी पे डाली थी। सादी की नज़रें झुकी। शेरू की प्लेट में ज़रा सा सलाद था, वो भी उसने आधा खाया था। उन दोनों की आखिरी दफ़ा बात कब हुई थी उसे याद भी ना था। और आजकल तुम क्या कर रही हो? औरंगज़ेब के सवाल पे सादी ने बेख्तियार जेब में हाथ डाला। शायद रुई का कोई गोला मिल जाए जिसे वो कान में ठूंस सके, क्योंकि अभी कोरिया नामा शुरू होना था। हनी ने तसल्ली से मुंह में मौजूद नवाला ख़त्म किया और फिर वो शुरू हुई। मेरे नज़दीक दुनिया का बेहतरीन ड्रामा साउथ कोरिया में बनता है। कोरियन फिल्में भी ज़बरदस्त हैं, मगर कोरियन ड्रामे और उनके अदाकार, उनकी कहानियाँ, क्या बात है। पिछले एक साल में मैंने 111 कोरियन ड्रामे और फिल्में देखी हैं। पचास फिल्में और इकसठ ड्रामे। ली मिन हो मेरा फेवरेट है और इसका ड्रामा सिटी हंटर। मगर अब मैरी एनजीओ मेज़ के वस्त में क्रोक्यूम बोची रख रही थी। गोल गोल लिजा का मीनार। हना का दिल चाहा जल्दी से चंद गेंदें तोड़ ले, मगर अखलाकियात। हम्म। एक सौ ग्यारह फिल्में और ड्रामे देखने के बावजूद तुमने बोर्ड कैसे टॉप किया? एक टुकड़ा तोड़ते हाशिम ने यूं ही पूछा तो हनी ने चौंक कर उसे देखा, फिर चेहरे पे नापसंदीदगी फैल गई।
मैं बहुत कुछ एक साथ करने में माहिर हूँ हाशिम भाई। हाशिम कंधे अचका कर खाता रहा। शहरीन बस प्लेट को देखती खा रही थी। जवाहरात मुज़्तरिब बस मगर मुस्कुराती नज़रों से बार बार लाउंज की सिम्त देखती जहाँ शेरू गायब हुआ था। सिवाय सादी के वो किसी की बात का अच्छे दिल से जवाब नहीं दे रही थी। शेरू और औरंगज़ेब का किसी न किसी बात पर रोज़ झगड़ा होना मामूल बन गया था। सुबह भी नई गाड़ी लेने की फरमाइश पे उसे झाड़ पड़ी थी और फिर सादी को बर्दाश्त करना उसका जीना मुहाल हो चुका था। खाने के बाद सब लाउंज में आ बैठे तो वो वहाँ से भी उठ गया। टीवी चलता रहा, आवाज़ें, बातें। औरंगज़ेब साहब की कोई कॉल आ गई, वो उठकर बाहर गए तो सादी के साथ सोफे पर बैठी नुदरत ने आहिस्ता से सरगोशी की, क्या तुमने हाशिम से फ़ारिस की केस की बात की? उनका वकील कर तो रहा है ना अम्मी, अब और क्या करे? क्या कर रहा है वकील? ढाई साल से चंद माह चंद माह की रट लगा रखी है। ऐसे तो अगले पाँच साल गुजर जाएंगे और फ़ारिस बाहर नहीं आएगा। वो उसको शिकवा कुना नम आंखों से देखकर बोली तो सादी ने खफगी से उनको देखा। तो मैं क्या करूं अम्मी? हाशिम भाई वकील को पैसे दे रहे हैं, अब तारीख नहीं मिलती अगली पेशी की, तो हम क्या करें? तुम सादी अपने मामू को भूलते जा रहे हो। तुम सब अपनी ज़िंदगी में मगन होकर उसको उसके हाल पे छोड़ चुके हो। अम्मी, उसका दिल दुख गया। ऐसे नहीं है, मैंने जॉब शुरू की है, छः बजे तो घर आता हूँ, इतने काम है, मैं फिर कर भी क्या सकता हूँ? नुदरत ने जवाब नहीं दिया, आंख का किनारा पोंछती खामोश होकर बैठ गई। सादी ने भी रुख फेर लिया। अब वो और क्या करे, वो वकील तो नहीं है ना, पर अम्मी को समझ ही नहीं आती। उसने चिढ़कर सोचा, अम्मी को तो हर वक्त एक ही सोच परेशान किए रखती है कि उसी वक्त नुदरत बुड़बुड़ाई, पता नहीं वो इस वक्त किस हाल में होगा, खाना भी खाया होगा या नहीं, न जाने कितने जुल्म कर रहे होंगे पुलिस वाले उस पर। बिल्कुल यही सोच। वो तनक कर रुख फेर गया। शहरीन उसे ही देख रही थी। उसने देखा तो वो किसी और जानिब देखने लगी। नुदरत हनूज़ वहीं सोच रही थी, फ़ारिस, उस मज़लूम का इस वक्त क्या हाल होगा। जेल के बरामदे में मद्धम बत्तियां जल रही थी। पहरेदार उसी हवालाती कोठी के बाहर जमा थे और वो अंदर खड़ा सफ़ेद कुर्ते के आस्तीन मोड़े सलाखें पकड़े गुस्से से ऊंचा ऊंचा कह रहा था, ए सिंगल पसली, बात दिमाग में फिट कर लो, आइंदा इस तरफ से किनारे वाले कमरे की तरफ इशारा किया, अशरफ चीमा का कोई बंदा इधर आया ना तो अपने कदमों पे वापस नहीं जाएगा। जवाब में उस सेल से मूछों वाले अशरफ चीमा ने चिल्लाकर कुछ कहा तो वो और भी भड़क गया। इसको चुप करा लो मोहम्मद दीन, वरना आज ये मेरे हाथों से नहीं बचेगा। अच्छा बस कर दे, तू ही चुप हो जा। मेरे ग्रुप के बंदे इसके बाप के मुलाजिम नहीं हैं जो इसके हिस्से की मुशक्क़त करें। इसको आखिरी दफ़ा समझा दो, वरना।
वो अब बुलंद आवाज़ में बोलता जा रहा था। फिर बामुश्किल सिपाहियों ने आकर मामला रफा दफा कराया। फारिस हम्म करता सर झटकता वापस ज़मीन पे आ बैठा। उस तारीक कमरे में दूसरे कोने में कोई और भी बैठा था। गाजी भाई, ये सिपाही आप लोगों से डरते क्यों हैं? हम झट कर चले जाएंगे, ये यहीं ड्यूटी देते रहेंगे, असल कैदी तो यही है, वो बेजारी से बोला। फिर तीखी नज़रों से उस लड़के को देखा जिसका चेहरा तारीकी में था। अपने हिस्से का काम वक्त पे ख़त्म किया करो, तुम्हारे बाप की जेल नहीं है ये। You know, मेरे एक कैदी की हैसियत से भी बहुत राइट्स हैं जिसकी वायलेशन के जुर्म में मैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को सू कर सकता हूँ, और जब से मैं इधर आया हूँ मेरा एक भी राइट पूरा नहीं किया गया। वो बहुत संजीदगी से कहते हुए आगे को हुआ तो चेहरा रोशनी में आया। वो खुश शक्ल नौजवान था। बाल नौ उम्र लड़कों की तरह माथे पे कटे थे और आंखों में लापरवाही थी। जाग जाओ बेटा, ये पाकिस्तान है। पता है, मगर जितना वक्त आप जेल में झगड़ों और गिरोहबंदी पर लगाते हैं ना, अगर इतना अपने हकूक़ के लिए आवाज़ उठाने पे लगा देते तो। वो समझाने वाले अंदाज में बोला। अपने काम से काम रखो, ज़्यादा स्टिपनी ना हो। वो चिढ़ कर रुख फेर गया। वैसे आपने ये दो कत्ल किए थे? कुछ देर बाद वो दिलचस्पी से पूछने लगा। फारिस ने मुड़कर तुर्शी से उसे घूरा। पिछले छः घंटे से कितनी दफ़ा पूछ चुके हो, मैं बार बार बताने का पाबंद नहीं हूँ। तुम बताओ किस जुर्म में आए हो? कड़े अंदाज में नए सेलमेट की तफ्तीश शुरू की जो आज के झगड़े के बायस अभी तक हो नहीं सकी थी। मैं, उसने लापरवाही से सामने के बाल हटाए। क्रेडिट कार्ड फ्रॉड के जुर्म में हवालाती कैदी हूँ, केस अदालत में चल रहा है। तो तुमने जुर्म किया था? किया तो था, वो चिढ़ाने वाले अंदाज में मुस्कुराया। लग भी रहा है। प्रोसिक्यूट कौन कर रहा है? ये सवाल वो अक्सर पूछा करता था। वो जो पूरे कोर्ट में सबसे सड़ी हुई प्रोसिक्यूटर है, जुमर यूसुफ। उसने मुंह बनाया। फारिस खामोशी से उसे देखता रहा। तुम्हारा वकील उसके मुकाबले में केस जीत जाएगा। हाँ, ऐसा वैसा हाशिम कारदार है मेरा वकील। उसने कॉलर झाड़े। फारिस चौंका। उसको देने का पैसा कहाँ से आया? शक्ल से तो तुम यतीम खाने से भागे लगते हो। वो मैं असल में औरंगज़ेब कारदार का कैंपेन मैनेजर रहा हूँ, इसलिए उन्होंने ज़बरदस्ती हाशिम को मेरा वकील मुकर्रर कर दिया है। अहमद शफ़ी हंस कर बोला। फारिस ने चौंक कर उसे देखा। तो तुम औरंगज़ेब कारदार के लिए काम करते थे? जी, आपके मामू के लिए। और नहीं, मैं इत्तफाक से आपके सेल में नहीं आया, हाशिम ने मुझे इधर भिजवाया है ताकि मैं आपका ख्याल रख सकूं। फारिस ने जवाबन तेज़ नज़रों से उसे घूरा। ख्याल रख सको या नज़र? जाहिर है नज़र। वो लापरवाही से इधर उधर देखने लगा। बाहर अंधेरे में मध्यम जलती बत्तियों में पहरेदार टहलते नज़र आ रहे थे। क्या करते थे मामू के लिए? वो उस लड़के को मुसलसल चुभती हुई नज़रों से देख रहा था।
Election strategy, campaign management, public image consultancy वगैरह। यानी उनको एडवाइस करते थे। कभी जेल में सड़ते भांजे को निकलवाने का मशवरा नहीं दिया? वो अहमर ने किसियाने अंदाज में थोड़ी खुजाई। वो तो मदद करना चाह रहे थे आपकी मगर मगर वो चौंका। देखिए उनके इलेक्शन के लिए ये अच्छा नहीं था, तो मैंने मशवरा दिया कि वो खुद को लाताल्लुक़ कर लें आपसे। भाई वो मेरे क्लाइंट थे, मुझे उन्हीं का फ़ायदा देखना था ना। वो जल्दी जल्दी वजाहत दे रहा था और फारिस एकदम से उठकर बैठा। बस नहीं चलता था उसकी गर्दन मरोड़ दे। तो ये नेक मशवरे देने वाले तुम थे। ज़ब्त भरी कड़ी नज़रों से उसे देख घूरा। यूं करो, अपना सामान समेट लो और सुबह किसी और सेल में अपनी शक्ल गुम कर लेना, यहाँ नहीं रहोगे तुम। दुरुस्ती से कहते हुए वो उठकर दूर चला गया। अहमद ने मासूमियत से गर्दन सीने पे गिरा दी। सच बोलने का तो ज़माना ही नहीं रहा। औरंगज़ेब कॉल सुनकर आ गए थे। लाउंज में सिवाय खामोश बैठी नुदरत के सब बातें कर रहे थे। हनीन और सादी हाशिम की सियासत के मौजू पे की गई किसी बात पे बहस कर रहे थे। औरंगज़ेब आकर बैठे तो हनीन पूछने लगी, क्या आपने वो तमाम ड्रामे देखे जिनके लिंक्स मैंने आपको मेल किए थे? इतना वक्त नहीं होता मेरे पास। हाँ, दस पंद्रह साल बाद कभी फुर्सत मिली तो देखूंगा। वैसे अगर आपने के ड्रामे, कोरियन ड्रामे नहीं देखे, के पॉप नहीं सुना तो कुछ देखा सुना नहीं है। क्या तुम्हें सारे कोरियन एक जैसे नहीं लगते, एक ही चाइनीज़ शक्ल वाले? और उनके उस सवाल पे हनीन हस्ब मामूल जज्बाती हो गई। हम सारी कौमों का यही मसला है, हमें दूसरी कौम वाले एक जैसे लगते हैं, स्याह फॉर्म भी एक से और चाइनीज़ भी एक से, वरना वो भी उतने ही मुख्तलिफ होते हैं जितने हम, और ख़ूबसूरत भी बहुत होते हैं। हना बोले जा रही थी। हाशिम आहिस्ता से उठकर किचन की तरफ आ गया। किचन घर के आखिरी कोने में था। वहाँ सेंट्रल टेबल पर नौशेरवां खाना खा रहा था। मैरी एनजीओ करीब खड़ी थी। हाशिम ने चौखट में खड़े थकी हुई सांस भरी। शेरू ने चौंक कर उसे देखा, फिर शर्मिंदगी से प्लेट परे की। खाओ शाबाश, मैं मना तो नहीं करने आया। मगर वो टिश्यू से हाथ साफ करते बुड़बुड़ाया, मैं नहीं कर सकता उसको बर्दाश्त, और आप लोग उसको फैमिली समेत मदऊ कर लेते हैं। हाशिम ने मैरी को इशारा किया, वो बाहर निकल गई। फिर वो कदम कदम चलता उसके सामने और उसके करीब आ खड़ा हुआ। तुम्हें अभी तक यही गुस्सा है कि इतने साल पहले उसने तुम्हारी शिकायत मम्मी को क्यों लगाई? क्या नहीं होना चाहिए? वो बिगड़ा। क्या तुमने फिर ड्रग्स ली? नहीं तो। और ड्रग्स ना लेने से तुम्हारी तालीम पे अच्छा असर पड़ा। आज तुम एक कामयाब इंसान बन चुके हो। उसने तुम्हारे लिए एक अच्छा काम किया और तुम नाराज़ हो। नौशेरवां के तने असाब ज़रा ढीले पड़े। वो तो ठीक है, मगर मगर ये कि शेरू, क्या ये वही सादी नहीं है जिसने तुम्हारी जान बचाई थी, तुम्हें बर वक्त अस्पताल ले जाकर? नौशेरवां चुप हो गया। अब इस नाराज़गी को भूल जाओ। कैसे भूल जाऊं? पाँच साल इस टेंशन में गुजारे कि मेरी हर मूव को वो मॉनिटर कर रहा है। जो मम्मी से मेरी बेइज्जती हुई उसके बाद कितना अरसा मम्मी मुझसे मुजरिमों की तरह सवाल जवाब करती रही और तुम्हारा उससे किसी लड़की पे झगड़ा तो नहीं है? हाशिम ने मुस्कुराहट दबा के पूछा। उसका मूड मज़ीद बिगड़ गया। इतना लूज़र लगता हूँ मैं आपको? और ये शुक्र था कि गए बरसों में एक लड़की के मंगेतर से पड़ने वाली मार की भनक हाशिम को नहीं पड़ी थी। जब वो मार पड़ी थी तो सादी सामने बैठा कैफ़े में कॉफ़ी पी रहा था। उफ, चलो फिर मुँह ठीक करो। लाउंज में उसकी वो तेज़ तरार बहन फिर से बोलना शुरू हो चुकी है। उसको बर्दाश्त करने के लिए मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। नौशेरवां सर झटक कर हंसा और फिर उठ खड़ा हुआ। दोनों बाहर निकले तो राहदारी में मैरी खड़ी एक फ़िलिपीनो लड़की को कुछ समझा रही थी। वो नर्वस मगर ज़हीन सी लगती लड़की तेज़ तेज़ सर हिलाए जा रही थी। हाशिम ने सवालिया नज़रों से मैरी को देखा। सर, ये फियोना है। फ़ी ओना तोड़ तोड़ कर उसका नाम अदा किया। ये नई मुलाजमा है, मिसेस जवाहरात ने रखी है, आज से ज्वाइन किया है इसने। हम्म। वो एक अचरती नज़र उस पर डालता आगे निकल गया। शेरू ने तो उसे देखा भी नहीं। अंदर जब हनीन औरंगज़ेब से बात कर रही थी तो शहरीन मुसलसल सादी को देख रही थी। वो कुछ कहना चाहती थी मगर जवाहरात सामने बैठी थी और उसके सामने शहरीन को खुद को सादी से लाताल्लुक़ ज़ाहिर करती थी, सो खामोश रही। हाशिम और नौशेरवा वापस आए तो हनीन का ड्रामा नामा अभी तक जारी था। बेटा आपको पता है शेरू कल ताइवान जा रहा है, अभी आप किसी ताइवानी ड्रामे की बात कर रही थी ना? हाशिम ने मुस्कुराते हुए उसे टोका और सामने सोफे पर बैठा। हनीन की चलती ज़बान रुकी, सर घुमाकर शेरू को देखा। ताइवान में क्या रखा है, जाना है तो साउथ कोरिया जाइए। ऑफिस के काम से जा रहा हूँ। शिकायती नज़र बाप पे डाली। कोरिया कहीं दफ़ा जा चुका हूँ पहले, तो दोबारा चले जाइए, मेरे लिए किमची ले आइएगा। वो पुरजोश सी होकर कहने लगे। सादी ने तंबीही नज़रों से उसे घूरा, मगर वो मुतवज्जे नहीं थी। अखड़े अखड़े से बैठे शेरू ने कंधे उचकाए। हाँ, वहाँ भी एक दो दिन के लिए चला जाऊँगा, शायद ले आऊँगा। वाओ, यू आर लकी. आगे पीछे नौशेरवा जैसे लूज़र को लिफ्ट न कराने वाली हनीन बेइख्तियार ठंडी सांस भर कर रह गई। नुदरत उनूस खामोश बैठी थी। उनको इस डिनर में कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था। कुछ भी कहो, सब अपनी अनाओं पर अड़े हैं। सब लोग यहाँ सूरत अदाम खड़े हैं। उस सर्द सी रात जब फ़ारिस अपने नए साथी कैदी को सख्त सुस्त सुनाकर परे लेट चुका था और नुदरत कारदार कसर में अदम दिलचस्पी से बैठी थी, इस सब से दूर यूसुफ साहब के घर में सदाकत भाप उड़ाती कॉफ़ी ज़ुमर के सामने रख रहा था। दफ़तन सरबराही जगह पर बैठे बड़े अब्बा ज़रा खनखारे। वो बासी अखबार देखते हुए चौंकी, नज़र उठाकर उनको देखा। किस बात की तमहीद बांधना चाह रहे हैं? वो फ़ारिस के केस की समाअत इसी महीने है ना? इस जिक्र पे उसके अब्रू तन गए। वापस अखबार देखने लगी।
आप ये ज़ाहिर करना चाह रहे हैं कि लाउंज की मेज़ पर रखा समन आपने नहीं देखा, जिसमें मुझे पेशी, पेश होने के लिए कहा गया है? ज़ुमर, वो बेबसी से आगे को हुए। क्या तुम उसके ख़िलाफ़ गवाही दोगी? जो सच है वही कहूँगी। वो अखबार पढ़ती रही। ढाई साल हो गए इस बात को, तुम एक दफ़ा भी उससे नहीं मिली। उसकी बात तो सुन लो। मैं जज हूँ, ना प्रोसिक्यूटर, ना डिफेंडर। मैं सिर्फ एक गवाह हूँ। अपनी बात वो अदालत में कहे, मुझसे क्यों उम्मीद रखता है? सादी से तो मिल लिया करो। उन्होंने एक और कोशिश की। वो मेरी मौजूदगी में घर आता तो मिल लेती, नहीं आता तो मैं क्या करूँ? वो तो तुम्हारा सादी है। हमारा सादी? उसका क्या कसूर है? जब मुझे उसकी ज़रूरत थी वो मेरे साथ नहीं खड़ा था। अस्पताल में रिश्तेदारों की लान तान के वो तकलीफ़ दे दिन, वो रातें जब मैं दर्द की शिद्दत से बेदार हो जाती थी, मैंने कैसे गुजारे मुझे याद है। अब मुझे इसकी ज़रूरत नहीं रही, मैं अकेली ठीक हूँ। सफ़ा पलटाकर अंदरूनी तरफ सामने की। चेहरे पे संजीदगी और सपाटपन था। वो अफसोस से उसे देखे गए। क्या तुम्हें अपनी गवाही पे खुद यकीन है? ना होता तो कभी गवाही ना देती। और रही गवाही तो वो मैं पिछली पेशी पेशी पे दे चुकी हूँ। इस दफ़ा मुझे सिर्फ क्रॉस एग्जामाइन करने के लिए बुलाया जा रहा है। साथ ही मग उठाकर घूंट भरा। नुदरत को ट्रिपल वेसल दिल की नालियों की बीमारी हो गई है। उसका दिल ठीक काम नहीं करता। अगर फारिस को सज़ा हो गई तो वो सदमे से मर जाएगी। ये फारिस को मुझ पर गोली चलाने से पहले सोचना चाहिए था। दूसरा घूंट भरकर मग वापस रखा। निगाहें अखबार पे नीचे की सिमत दौड़ाती गई। नाक की लौंग दमक रही थी। सादी के घर ही चली जाया करो। ज़रूरी काम हुआ तो चली जाऊंगी। नाराज़ थोड़ी हूँ मैं उससे। साथ ही उसका फ़ोन बजा। वो बात करने में मसरूफ़ हो गई और बड़े अब्बा अपनी अधूरी चाय को देखे गए। आज तो चाय के साथ बात भी अधूरी रह गई थी। हम न कहते घर जाओगे, किस जगह पहुँचे हो आखिर देखो। ये हनीन को दिए जाने वाले डिनर से चार रोज़ बाद का जिक्र है। रात का अंधेरा हर सू फैला था। सर्दी मज़ीद बढ़ गई थी। छोटे बागीचे वाले घर में सादी के कमरे में अंधेरा था। वो कंबल ताने गहरी नींद सो रहा था। यकायक वो ज़रा सा हिला, फिर कंबल हटाया तो बिखरे बाल और चेहरा वाज़ेह हुआ। वो अचंभे से इधर उधर देख रहा था। दिमाग इतना सोया हुआ था कि मालूम न पड़ता ये आवाज़ किधर से आ रही थी। ज़ू ज़ू। उसने तकिया हटाया। नीचे दबा मोबाइल बज रहा था। आह, वो नींद से कराहा। मोबाइल उठाया रात के डेढ़ बजे और अनजान नंबर। उकता कर उसने फ़ोन कान से लगाया। हेलो, आवाज़ भारी और नींद में डूबी निकली। सादी अभी इसी वक्त मेरे घर आ सकते हो? उसकी नींद में डूबी आंखें ज़रा सी खुली। को, कौन है? सादी उठो और मेरी बात सुनो, ज़रा ज़ोर से कहा गया तो वो चौंक कर उठा। हाशिम भाई, खैरियत? हैरत से आंखें मली। टेबल लैंप जलाया, घड़ी रोशन हुई। डेढ़ बजे।
अभी इसी वक्त मेरे घर आओ, अपनी बहन को लेकर। ट्रैफिक नहीं होगा, बीस मिनट लगेंगे, तुम दोनों आओ और इक्कीसवां मिनट नहीं होना चाहिए। उसका लहजा, अंदाज, सादी फिक्रमंद हो गया। मगर हुआ क्या है? तुम अभी तक बिस्तर से नहीं निकले क्या? जल्दी करो यार, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। और फ़ोन बंद हो गया। वो हैरान और परेशान सा बैठा रह गया, फिर तेज़ी से बिस्तर से निकला। दो तीन मिनट बाद वो मुंह पे छींटे मार कपड़े बदल कर जैकेट पहने कार की चाबी उठाए बाहर आया तो लाउंज से आवाज़ें आ रही थी। मालूम था वो जागी हुई होगी। कंप्यूटर के सामने कुर्सी पे पैर ऊपर करके बैठी, हेडफोन चढ़ाए, हंसती हुई स्क्रीन को देखती, साथ प्याले से पॉपकॉर्न उठाकर मुंह में रखती। हनीन रोज़ रात गए तक यूं ही पाई जाती थी। आहट फिर चौंकी, फिर भाई को आते देखकर पुरजोश सी बताने लगी, पता है सुपर जूनियर कोरिया का एक बैंड एक शो में आए हुए हैं और उनको लोग अपने मसले बता रहे हैं। जैसे एक लड़के का दोस्त सांप और बिच्छू खाने लग गया है तो वो। सादी ने आगे आकर कंप्यूटर की तार खींची। स्वेटर पहनो और बाहर आओ, मैं कार में इंतज़ार कर रहा हूँ। हाँ? वो हक्का बक्का रह गई, फिर गुस्से से हेडफोन उतारे। इतनी मुश्किल से वीडियो डाउनलोड की थी और। हनीन जल्दी करो, कोई वजह है तो कह रहा हूँ ना। सख्ती से कहकर वो बाहर निकल गया। कार स्टार्ट की तो वो भी आ ही गई। ग्रीन लंबा ओवरकोट पहने, जो था तो एल शॉप का, मगर अम्मी की ताकीद थी कि हर एक को कहना है सारा लंदन से लाई है। अंदर स्वेटर गर्दन के गिर्द दुपट्टा और बाल हेयर बैंड लगाकर खुले छोड़े, चेहरे पे ढेरों नाराज़ी लिए चुपचाप फ्रंट सीट पे आ बैठी। सादी खामोशी से ड्राइव करता रहा। फिर हनीन ने अपने और अम्मी के मुश्तरका मोबाइल पे गाना ऑन कर लिया। साथ में सर धरने लगी। बंद करो इस सुपर जूनियर के मामा शीता को। ये मामा शीता नहीं है, सिटी हंटर का गाना है। इसमें ली मिन हो आता है। पता है उसके बाप को गवर्नमेंट ने मार दिया होता है तो वो कई साल बाद इंतकाम लेने कोरिया के सदर का सिक्योरिटी ऑफिसर तैनात हो जाता है और फिर रुकी। हम कहाँ जा रहे हैं? हाशिम भाई ने बुलाया है, कोई मसला है। वो हैरान रह गई। तो हम क्या कर सकते हैं? क्या हाशिम भाई खुद हर मसला संभाल नहीं लिया करते? उसकी नकल उतार कर सर झटका। मेरा ख्याल है दुनिया में अभी कुछ मसले हैं जिन्हें वो नहीं संभाल सकते। सादी ने गहरी सांस भरकर शाने अचकाए। जब वो कारदार एक कसर के अंदरूनी दरवाजे में दाखिल हुए तो हाशिम सामने ही खड़ा था। स्याह ट्राउज़र पे ग्रे टी शर्ट पहने वो ठीक नहीं लग रहा था। उन्होंने शायद पहली दफ़ा उसे टी शर्ट में देखा था। ऊपर मेरे कमरे में जाओ, मैं आ रहा हूँ, उसने सादी को इशारा किया। उसका हुलिया साथ ही मसरूफ़ मगर परेशान अंदाज और फिर पलट कर लाउंज में परेशानी से टहलती, कुछ बोलती जवाहरात। मुझे समझ नहीं आ रही तुम इतनी देर क्यों कर रहे हो हाशिम? उनको पैसे दो और मेरे बेटे को वापस लाओ। दबा दबा घराती वो रुकी। दोनों बहन भाई को देखकर झटका लगा। इनको बुलाने की क्या ज़रूरत थी? सादी हनीन का हाथ थामे फ़ौरन ऊपर ले आया। हाशिम के कमरे का दरवाज़ा खोलने से कबल उन्होंने नीचे हाशिम को कहते सुना, मम्मी आप आराम से बैठ जाइए, मैं कर रहा हूँ ना। उसके कंधे पे हाथ रख के वो समझा रहा था। दरवाज़ा बंद हुआ तो आवाज़ों का रास्ता रुक गया।
अंदर कमरे की सारी बत्तियां खुद ब खुद जल उठी। वो दोनों खामोश और गैर आरामदेह से काउच पे जा बैठे। मेज़ पे हाशिम का लैपटॉप रखा था, वो ऑन था, मगर स्क्रीन स्टैंड बाय पे थी। स्याह तारीख। ये क्या हो रहा है भाई? कोई मसला है उनके घर में? और तभी वो अजलत से दरवाज़ा खोलता अंदर आया। सामने मेज़ के किनारे आ बैठा, हनीन के बिल्कुल सामने। सादी को देख भी नहीं रहा था। हनीन बच्चे, अब जो मैं पूछूं मुझे सच सच बताना। हनीन ने नासमझी से उसे देखा और फिर सादी को। जी, क्या तुम्हारा अलीसा से कोई कांटेक्ट है? नहीं। तुम सच कह रही हो? हाशिम ने उसको गौर से देखते पूछा तो हनीन के अबरू तन गए। मैं आपसे डरती नहीं हूँ जो झूठ बोलूँगी, ना उससे राब्ता रखने के लिए मुझे आपकी इजाज़त चाहिए। हनीन, सादी ने उसे तादीबी अंदाज में घूरा, मगर वहाँ किसे असर होना था। ओके, मगर क्या तुम जानती हो वो अभी कहाँ है या मालूम करके दे सकती हो? मगर हुआ क्या है? हाशिम ने गहरी सांस ली, तिरछे होकर लैपटॉप की कीज़ को छुआ, स्क्रीन रोशन हुई। शेरू ताइवान से कोरिया गया था, वापस नहीं आया। डेढ़ घंटा पहले मुझे फेसबुक पे किसी अनजान आईडी की जानिब से वीडियो मिली है। इनके लिए। हनीन और सादी ने चौंक कर उसे देखा। नौशेरवां अगवा हो गया था और हाशिम ने उन्हें बुलाया था। वो अब वीडियो खोल रहा था। स्क्रीन पे एक कमरा था, लकड़ी का फर्श, पीछे स्लाइडिंग डोर, काउच, अलमारी, छत, पीछे नज़र आता एक स्विच बोर्ड, वस्त में रखी कुर्सी जिस पर नौशेरवां बैठा था, हाथ पीछे बंधे थे, बिखरे बाल, रोई रोई आंखें, गर्दन झुकी हुई। कैमरा ऑन हुआ तो उसने चेहरा उठाया। वो शदीद तकलीफ में लग रहा था। डैड, भाई, ये लोग आपको एक अकाउंट नंबर और एक रकम ईमेल कर रहे हैं और वो रुककर कैमरे की सिमत देखने लगा, जहाँ से उसे हदायत मिल रही थी। यकीनन अगवाकार वहीं खड़े उसे मुतनबा कर रहे थे। चेहरे पे खौफ लिए शेरू थूक निगलता फिर से कहने लगा, आप चार घंटे के अंदर अंदर ये रकम भिजवा दें, वरना ये मुझे मार देंगे। मैं कोरिया में हूँ। अगर आप में से कोई घर से भी निकला या यहाँ आने की कोशिश की या किसी को कॉल करने की तो ये मुझे मार देंगे। आंसू खौफजदा हिरासा शेरू की आंखों से बह गए। सदा का डरपोक शेरू बिल्ली का बच्चा लग रहा था। भाई प्लीज़ मुझे यहाँ से निकालो और किसी को फ़ोन मत करना, ये लोग बहुत ख़तरनाक हैं, मुझे मार देंगे। इनके पास आपके तमाम नंबर्स हैं, ये हर चीज़ मॉनिटर कर रहे हैं। और स्क्रीन स्याह हो गई। सादी ने बेयकीनी के आलम में सर उठाया। हाशिम थका थका और परेशान नज़र आ रहा था। क्या आपने पुलिस को कॉल किया? आपके तो कितने ही कॉन्टैक्ट्स होंगे एजेंसीज़ में। किया था। मेरे लोग कोरियन पुलिस से बात कर रहे थे जब ये दूसरी वीडियो मौसूल हुई। तुम्हें कॉल करने के दस मिनट बाद। चंद बटन दबाए और पैगाम खोला। वहीं कमरा और वैसे ही नढाल बंधा हुआ शेरू, अलबत्ता अब उसके माथे से खून बह रहा था। भाई, उन्होंने मना किया था किसी को कॉल करने से, आप लोग क्यों ऐसा कर रहे हैं? मुझसे कोई मोहब्बत नहीं है आपको? एक मॉन्स्टर को भी अपने बच्चे से मोहब्बत होती है। प्लीज़ इनको रकम दे और मुझे यहाँ से निकालिए, वरना ये पहले मेरे कान काटेंगे फिर उंगलियाँ। वीडियो ख़त्म हुई और हाशिम के चेहरे की तकलीफ़ बढ़ गई। शेरू का खून निकलते देखना बहुत अजियतनाक था। हनीन खामोश थी और सादी हक्का बक्का। क्या वो लोग आपके फ़ोन्स बग कर रहे हैं? मैं नहीं जानता, मगर अब हम किसी से राब्ता नहीं कर रहे, मैंने सबको मना कर दिया है। मगर सादी बेचैनी से आगे हुआ, ये खाली खौली धमकी भी तो हो सकती है। आप खुफिया तौर पे किसी से राब्ता करने की कोशिश। वो मेरा भाई है, मैं उसको ख़तरे में नहीं डाल सकता। और इस मामले में हम क्या कर सकते हैं? हनीन पहली दफ़ा बोली। देख, वो अभी तक स्क्रीन को रही थी। इस लूज़र के कान की जगह बाल काट दे, वो तो कितना अच्छा हो। हम्म, ये तो आईना देखते ही मर जाएगा। मुझे शक है कि इसमें अलीसा मुलव्विस हो सकती है। कभी नहीं, हना ने नागवारी से उसे टोका। वो कमज़ोर और बुज़दिल सी है। आपके भाई को अगवा नामुमकिन। वो किसी के साथ मिलकर ये कर सकती है। मैंने उसकी फेसबुक प्रोफाइल चेक की थी, देखो उसने कवर फोटो सोल कोरिया का एक शहर की लगा रखी है। उसने स्क्रीन पे अलीसा की प्रोफाइल खोल कर दिखाई। ये उसने कोई छः माह पहले लगाई थी, और वो इसलिए कि हम के ड्रामे और के पॉप के शौकीन हैं, हमें के कल्चर पसंद है। मेरी भी प्रोफाइल पे यही सब है। इसका ये मतलब तो नहीं कि मैं कोरिया में हूँ इस वक्त। मगर इस वहमे की मुझे तस्दीक करनी है। अगर खावर होता तो वो ये सब कर लेता, मगर वो दो रोज़ कबल ही अपने किसी काम से मुल्क से बाहर गया है। मैं उसके बगैर बिल्कुल मफलूज हूँ। मेज़ के किनारे पे बैठा कदरे बेबसी से कहते हाशिम पे सादी को तरस आया। हाशिम भाई, हम आपकी हर मुमकिन मदद करेंगे, आप बताइए क्या करना है। उस बात पे हना ने घूर कर सादी को देखा और फिर हाशिम को। वो अभी तक नागवारी महसूस कर रही थी। ओके हनीन सुनो, हम तुम हैकिंग जानती हो, तुमने डैड को कई दफ़ा बताया था, सो तुम अलीसा की लोकेशन ट्रेस करो, साथ में तुम इस वीडियो भेजने वाले की लोकेशन भी ट्रेस करो, फिर उस फॉरेन बैंक अकाउंट को ट्रेस करो कि ये किसके नाम है और उस शख्स की तमाम तफसीलात मुझे दो। साथ ही शेरू के मोबाइल को ट्रेस करने की कोशिश करो कि आखिरी दफ़ा वो कब और कहाँ इस्तेमाल हुआ था। फ़िलहाल वो बंद है। कितनी देर में तुम ये सब कर सकती हो? वो संजीदा था और हनीन ने इतनी ही संजीदगी से सर हिलाया। दस से बारह मिनट में। वाकई? हाशिम तो हाशिम, सादी को भी झटका लगा। श्योर, ये तो कोई मसला ही नहीं है, मगर आपने सेट नहीं लगाया अभी तक। मासूमियत से इधर उधर देखा। क्या? हाशिम समझा नहीं। क्यों, हम हॉलीवुड के किसी सेट पे हैं ना, और मैं तो हूँ ही नॉलन रोज़ जो खटखट करके सब कुछ फटाफट हैक कर लूँगी और दस मिनट में मसला हल हो जाएगा। हनीन, सादी ने उसके जूते पे जूता रख कर दबाया। सॉरी हाशिम भाई, मगर नॉलन और हक जैसे हॉरिबली हिलेरियस हैकर्स सिर्फ हॉलीवुड में होते हैं। मैं इंटरनेट से किसी बैंक का मेन फ्रेम हैक नहीं कर सकती, ना ही हम फेसबुक मैसेज से किसी का आईडी, एड्रेस या लोकेशन मालूम कर सकते हैं। इसके लिए हमें फेसबुक कंपनी से राब्ता करना होगा और इसमें दो माह लगेंगे। हाशिम लब भींचे सुलगती हुई निगाहों से उसे देख रहा था। बदतमीज़ लड़की। तो तुम क्या कर सकती हो? ऐसे मत देखिए मुझे, खाविर भी ये नहीं कर सकता, कोई नहीं कर सकता। आप ये कह रहे हैं कि आपको एक केक चाहिए और मैं दीवार लगे बेकरी के इश्तिहार को फाड़ कर अंदर से केक निकाल लूँ, मगर इश्तिहार के कागज़ के पीछे दीवार होती है, बेकरी नहीं। केक निकालने के लिए हमें ताला तोड़ना पड़ेगा, घर बैठे ये सब नहीं हो सकता। यानी कि तुम कुछ भी नहीं कर सकती। खैर अब ये भी नहीं कहा मैंने। मैं ये कर सकती हूँ कि अलीसा को ईमेल करती हूँ, उसके जवाब से उसकी लोकेशन ढूंढती हूँ, साथ उस वीडियो भेजने वाले का अकाउंट हैक करती हूँ, शायद उसके अपने इनबॉक्स से कोई सुराग मिल जाए, कोई फ़ोन नंबर, कोई दूसरा ईमेल एड्रेस। हाशिम खुश नहीं था मगर उठ खड़ा हुआ। ओके तुम काम शुरू करो। अभी नहीं कर सकती मैं कुछ। वो उसकी बात पे जाते जाते पलटा। सादी ने भी हैरत से उसे देखा। हनी ने बेनियाजी से शाने अचकाए। असल में खाली मैदे के साथ मेरा दिमाग काम नहीं करता, बल्कि मुझे तो लग रहा है कि मेरा शुगर लेवल भी लो हो रहा है। हाशिम ने गोया चपट कर इंटरकॉम उठाया और जब्त करते हुए चबा चबा कर बोला, मैरी ऊपर आओ और मैडम जो कहें उनको पाँच मिनट में बना कर ला दो, हरी अप। और धार से दरवाज़ा बंद करता बाहर निकल गया। तुम कुछ ज़्यादा ही बदतमीज़ होती जा रही हो। सादी ने वाकई गुस्से से उसका बाजू झंझोड़ा। अभी पॉपकॉर्न नहीं खा कर आ रही क्या? एक तो अच्छा भला सुपर जूनियर देख रही थी, ऊपर से सर्दी, खामखा मुझे उठाया, वो भी इस अनोखे लाडले के लिए। अब भुगतिए। वो ढिठाई से शाने अचकाती लैपटॉप करीब करने लगी। चंद मिनट बाद लैपटॉप गोद में था, एक हाथ में जूस का ग्लास, सामने pan pizza, cutlet, sauce, French fries. मुंह मुसलसल चलाते हुए वो कीज दबा रही थी। सादी चुपचाप उसे देखता रहा तो उसने फ्रेंच फ्राइज़ की प्लेट बढ़ाई। खाएंगे? उनका भाई अगवा हो गया, सारा घर परेशान है, अगवाकार पचास करोड़ मांग रहे हैं और तुम खा रही हो। हनी ने जूस का घूंट भरा और संजीदगी से उसे देखा। पचास करोड़ में कितने ज़ीरो होते हैं? उफ, वो कराह कर उठा और बिल बाहर निकल गया। सीढ़ियों के ऊपर रेलिंग से झांका। औरंगज़ेब परेशानी से माथा मसलते बैठे थे। हाशिम इधर उधर चक्कर काट रहा था और जवाहरात हज़यानी अंदाज में चिल्ला रही थी, तुम लोग पैसे क्यों नहीं दे रहे? वो शेरू को मार देंगे हाशिम। आंसू उसकी आंखों से उबलने को तैयार थे। हम पैसे दे देंगे, बात पैसों की नहीं है मम्मी, मगर शेरू ने उनकी शक्लें देख रखी होंगी, क्या गारंटी है कि वो पैसे लेकर उसको छोड़ देंगे? ऐसे लोग तावान लेकर मगवी को मार दिया करते हैं। तो तुम किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हो? औरंगज़ेब भी गुस्से से बोले थे। उनकी लोकेशन या उनके बारे में कोई मालूमात, कोई लिवरेज होना चाहिए हमारे पास जिसके ऊपर हम उनसे शेरू को ज़िंदा सलामत वापस लें। जवाहरात नफ़ी में सर हिलाती नरहाल सी बैठ गई। हाशिम मोबाइल पे नंबर मिलाने लगा। सादी अफसोस से वापस पलट आया। अंदर वो सोफे पे बैठी हाशिम के हेडफोन चढ़ाए चिप्स खाते हुए स्क्रीन को देख रही थी।
क्या कोई नई वीडियो आई है? वो तेज़ी से लपका। हम्म, मैं उसके अकाउंट को हैक करने की कोशिश कर रही हूँ। चंद घंटे लगेंगे, तब तक मैं इस ड्रामे की आखिरी दो किस्तें देख लूँ। बड़े गौर से स्क्रीन को देखती कह रही थी और वो जो जोश से लपका था झाग की तरह बैठ गया। पता है भाई, इतना मज़े का ड्रामा है, फोर्टी नाइन डेज़। इसमें जो हीरोइन है ना, या अल्लाह, कब शुमाली कोरिया एटम बम बनाएगा और कब उसे जनूबी कोरिया पे गिराएगा, कब जान छूटेगी इस के कल्चर से। वो करा कर पीछे को हो गया। हनीन के ड्रामे सर चकरा चकरा देते थे और वो मुंह बनाकर हम्म फिर से देखने लगी। वीरान सराय का दिया है जो कौनो मकान में जल रहा है। उस रात भी हवालाती कोठरी के सलाखों का सिर्फ किनारा रोशन था, बाकी सब तारीकी में डूबा था। एक कोने में फारिस और दूसरे में अहमर दूर दूर चत लेटे छत को देख रहे थे। फारिस रोशनी वाले कोने में था। ट्यूबलाइट की मध्यम सी किरण उसकी तारीख दुनिया को रोशन करने के लिए काफ़ी थी। उसकी कोशिश के बावजूद अहमर उस सेल से नहीं गया था। अब उसने कोशिश भी तर्क कर दी थी। फारिस भाई, उसने हल्के से पुकारा। चत लेटे छत को तकते फारिस की पेशानी पे बल पड़े। क्या तुम्हें किसी ने खामोश रहना नहीं सिखाया? मैंने सीखा ही नहीं, वैसे कोई सिखाने वाला था भी नहीं। कदर तवक्कुफ़ किया। आप नमाज़ पढ़ते हैं? हम्म, वो तो मैंने देखा ही था। नमाज में भी साथ वाली कोठरी से क्या आवाज़ें आ रही हैं, सब खबर होती है आपको? सबको होती है, अब सो जाओ। वो बेजार हुआ। सुने ना, क्या हमेशा से पढ़ते थे? नहीं, जेल में आने के बाद शुरू की। तो आप क्यों पढ़ते हैं नमाज? अपने सगे भाई के कत्ल के इल्ज़ाम? वो मेरा सौतेला भाई था। अपने फैक्ट्स दुरुस्त कर रखो। अहमद ने बहुत हैरत से उसे देखा। मतलब वो आपको पसंद नहीं था? सिर्फ तुम्हारी गलती दुरुस्त कर रहा हूँ, ज़्यादा स्टिपनी ना हो, ज़्यादा चिपकू नहीं। तो क्यों पढ़ते हैं आप नमाज? मुझे खुद नहीं पता, वो बहुत देर बाद बोला। कुछ दिन पढ़ता हूँ जोश से, फिर ढीला पड़ जाता हूँ और कई दिन यूं गुजर जाते हैं जैसे अंधेरी सुरंग में हूँ। फिर कुछ दिन पढ़ता हूँ, तब अपना आप बहुत नेक लगता है, हल्का और पारसा। फिर ढीला हो जाता हूँ और ये पढ़ने ना पढ़ने का चक्कर कभी ख़त्म ही नहीं होता। चाहूँ तो हर वक्त पढ़ूँ। मेरे अंदर बहुत स्टैमिना है, मगर मेरी नमाज मुझ पर कोई फ़र्क नहीं डालती। शायद मेरा दिल सख्त हो गया है। उसने भी यही कहा था। चत लेटे अहमर ने हौले से तो कहा तो फारिस चौंका। किसने? चुड़ैल ने। पिछले साल आया था मैं औरंगज़ेब साहब के कहने पे आपकी पेशी देखने। तब जब उन्होंने चुड़ैल को गवाही के लिए बुलाया तो उसने भी यही कहा। कौन चुड़ैल? ओहो, प्रोसिक्यूटर जुमर, घुंघरियाले बालों वाली चुड़ैल। फारिस के अबरू तन गए। नापसंदीदगी से गर्दन मोड़कर उसे देखा। बको मत। मगर उसने नहीं सुना। वो छत को देखता कह रहा था।
जब इस्तगासा ने उससे उसकी हालत का पूछा तो उसने कहा, मेरे पास खोने को कुछ नहीं बचा, मेरी नमाज भी नहीं, क्योंकि अब मैं नमाज के आखिर में दुआ नहीं मांगती। मेरे हादसे ने मेरा दिल, मेरी ज़िंदगी, मेरी नमाज, हर शय को मुर्दा कर दिया। फारिस चुप रहा, चेहरा वापस फेर लिया, निगाहें छत पे जा टिकी। मैं भी पाँच वक्त की नमाज पढ़ना चाहता हूँ, अच्छी और लंबी नमाज, जिंदा नमाज, मगर मुझसे ये नहीं होता, क्या करूँ? प्रोसिक्यूटर से पूछो। इस बात पे अहमर हंसा। बाहर फैली सर्द रात हर गुजरते पल स्याह पड़ती गई। अच्छा सुने, आपका केस कैसा जा रहा है? अहमर ने उससे रुख उससे उसके रुख करवट बदली। वो उसे काफ़ी फासले पे कमर के बल लेटा छत को देख रहा था। सफ़ेद कुर्ता अंधेरे में भी दमक रहा था। ढाई साल में तीन पेशियाँ हुई हैं, कैसा जा रहा होगा? ओह, मेरी तो चंद दिन में चार हो चुकी है। क्योंकि तुम औरंगज़ेब कारदार के आदमी हो। उसके अंदर तक कड़वाहट फैल गई। ना करे यार, क्यों उनसे इतने खफा हैं? वो बुरे नहीं हैं, बस अपना फ़ायदा ऊपर रखा उन्होंने, और वो भी तुम्हारे कहने पे। तलखी से निगाह फेर कर दूर लेटे अहमर को देखा। वैसे अब तक क्या क्या रिपोर्टिंग कर चुके हो मेरे बारे में? हाशिम से मुलाकात ही नहीं हुई दोबारा, ना किसी और ने कुछ पूछा। अगर पूछेगा तो बता दूंगा। क्या? इतना ही जितना आपके बारे में सारे जेल को मालूम है, झगड़े फड्डे वगैरह। वो लापरवाही से हंसा। और अगर मैं कहूँ कि मुझे इस केस में भी तुम्हारे साबका बॉस ने फंसाया है तो उनको बता दोगे? अहमर एकदम कूहनी के बल उठकर बैठा। हैरत और अचंभे से उसका चेहरा देखा। कारदार साहब ने? वो क्यों फंसाएंगे आपको? वो नहीं, हाशिम। मैं ये नहीं कह रहा कि उसने ही ये दोनों कत्ल करवाए हैं, बस इतना कह रहा हूँ कि अगर वो चाहता तो आज मैं बाहर होता। अहमर कुछ देर सोचता रहा, फिर नफ़ी में सर हिलाया। नहीं फारिस भाई, जिन दिनों आप गिरफ़्तार हुए थे मैं दिन रात कारदार साहब के साथ होता था। वो वाकई आपके लिए परेशान थे, मगर कुछ मेरी हिकमत अमली और कुछ उनकी अपनी सोच थी कि उन्होंने आपके ऊपर से हाथ खींच लिया। इलेक्शन जीतने के बाद तो वो मेरी मदद कर सकते थे ना। मेरा ख्याल है उनकी नज़र में आप कसूरवार थे। हाँ, मगर हाशिम ने तो आपके लिए बहुत भाग दौड़ की। मैं उन दिनों वहीं था ना। हाशिम ने बारहा आपको बेकसूर कहा और इन दिनों वो ऑफिस, जेल, कचहरी के चक्कर लगा लगा कर थकान का शिकार लगता था, मगर उसने आपका साथ नहीं छोड़ा। ठीक है, आप उसको पसंद नहीं करते, मगर उसके बारे में इतना गलत मत सोचिए। फारिस काफ़ी देर खामोशी से छत को देखता रहा। शायद तुम दुरुस्त कह रहे हो। शुरू में उस पर शक था, मगर फिर इतने साल इस बारे में सोचा। हमारे जायदाद के झगड़े इतने बड़े नहीं थे कि वो मुझे अंदर करवाते, जबकि मैं उनसे कुछ मांग भी नहीं रहा था। दूसरा, उनकी मेरे भाई से, बीवी से कोई दुश्मनी नहीं थी। कोई भी चीज़ उनकी तरफ इशारा नहीं करती, मगर वो लहजे भर को ठहरा। अहमर ध्यान से उसे सुन रहा था। मगर आखिरी फतवा दिल से लिया जाता है और मेरा दिल हाशिम के लिए कभी अच्छा नहीं सोच सकता। आपको उनके बारे में नहीं, यहाँ से निकलने के बारे में सोचना चाहिए। तो क्या करूँ, जेल तोड़ दूँ? वो कोफा ज़दा हुआ। अच्छा, एक बात तो बताइए, मगर फारिस को अब एहसास हुआ कि वो कुछ ज़्यादा ही बोल गया। फ़ौरन करवट बदल ली। चुप कर जाओ, ज़्यादा स्टिपनी ना हो। उसके अंदाज पे अहमर ने मुंह बनाया। हूँ और बुरे दिल के साथ वापस लेट गया। You know, मेरे भी कुछ पर्सनल राइट्स हैं और इनमें से सबसे पहली चीज़ साफ़ सुथरी फ़िज़ा का होना, हाइजीन वाली डाइट का होना और थोड़ी देर बाद स्टिपनी फिर शुरू हो चुका था। मगर ये कत्ल की साजिश कहाँ से आ निकली? मगर ये कत्ल की साजिश कहाँ से आ निकली? वो लोग तो थे मेरे ख़ानदान के ही। हाशिम के कमरे में सेंट्रल हीटिंग से काफ़ी गर्माइश थी। हनीन चिप्स खाते कंप्यूटर पे काम कर रही थी। सोफे पे पीछे को टेक लगाए सादी को नींद आने लगी, मगर हनीन की आवाज़ ने जगा दिया। वो चौंक कर सीधा हुआ। आइए इनकी फ़ोटोज़ देखते हैं, वो दिलचस्पी से कहती हाशिम के लैपटॉप पे फोल्डर्स खोले जा रही थी। सादी ने उसके हाथ पे हाथ मारा। बुरी बात है ना, किसी की ज़ाती चीज़ें नहीं देखते। ओके, आप आंखें बंद कर लें। उसने पुरानी तस्वीरें खोल ली, हाशिम की स्टैनफोर्ड के दिनों की। तब भी वो ऐसा ही था, मगर ज़रा यंग। शहरीन भी उनमें थी, क्लास फेलो थी शायद, या जूनियर। ये आज कहाँ है? अपनी अम्मी के घर, हाशिम भाई ने बताया है। सादी ने लबों पे मुट्ठी रख कर जमाई रोकी। हनीन तेज़ तेज़ तस्वीरें आगे करती जा रही थी। फिर वो इससे भी बोर हो गई और वापस ड्रामा लगा लिया। दफ़अतन हाशिम कमरे में दाखिल हुआ तो हनीन ने झट स्क्रीन पे असल काम वाली विंडो सामने कर ली। अलीसा का अभी तक कोई जवाब नहीं आया। अगवा कार का अकाउंट हैक करने में अभी कुछ और घंटे लगेंगे, उसने इतला दी। हाशिम ने बस सर हिलाया और अलमारी की तरफ आया। सादी यूं ही गर्दन मोड़कर उसे देखने लगा। अलमारी सादी की पुश्त पे थी। हाशिम ने दरवाज़ा खोला तो खाने सामने आए। तीसरे खाने में एक डिजिटल लॉक वाला सेफ नस्ब था। हाशिम ने चंद डिजिट दबाकर सेफ का दरवाज़ा खोला। अंदर कागजात, चेक बुक्स, नोट सब कुछ नज़र आया। वो चीज़ें उलट पुलट करके कुछ ढूंढने लगा। सादी नींद में डूबी आंखों से उसे हमदर्दी से देखने लगा। उसने चेक बुक निकाली और कुछ पेपर्स। अंदर सेफ में हर चीज़ बिखर चुकी थी और सादी वापस गर्दन मोड़ने ही लगा था कि निगाह में कुछ अटका, जैसे स्याह रात में कोई अंगारा नज़र आए, मगर वो बिलाशुबा एक दहकता हुआ अंगारा था। सेफ की दीवार के साथ एक लफाफे से कुछ झलक रहा था। एक तस्वीर की सफ़ेद पुश्त जिस पे सुर्ख और नीले नन्हे नन्हे अंगूठों के निशान थे, जैसे पेंट में डो कर लगाए गए हों। बस एक झलक दिखाई दी और हाशिम ने सेफ बंद कर दिया, पासवर्ड दबाकर लॉक किया और बाहर निकल गया। और सादी यूसुफ की सारी दुनिया वहीं ठहर गई। नींद खुल चुकी थी। वो सालों बाद अब जागा था। हना, उसको अपनी आवाज़ कुएं से आती महसूस हुई। तुम्हें याद है जब मैं दादी की डेथ पे आया था पाकिस्तान, वारिस मामू की डेथ से छः माह पहले शायद, तब मैं उनकी बेटियों की एक तस्वीर लाया था जिसकी बैक पे पेंट में डुबोकर उन दोनों के अंगूठों के निशान सब्त किए थे? जी, वो आपने वारिस मामू को दे दी थी और उन्होंने उसे अपने लैपटॉप की उल्टी तरफ कार्ड होल्डर में डाल दिया था ताकि उनके पास रहे हर वक्त। हनीन मसरूफ़ सी कीज़ दबाती कहे जा रही थी। उसको लगा वो सांस नहीं ले पाएगा। वो वो तस्वीर अब कहाँ होगी? क्या हो गया है भाई? वो खट खट टाइप करती बोली। मामू के कातिल उनका लैपटॉप ले गए थे। अब तक तो उन्होंने वो सब तबाह भी कर दिया होगा। संभाल कर थोड़ी रखी होगी। सादी की मरी मरी निगाहें बंद अलमारी पे मरकूज़ हुई। चेहरा सफ़ेद पड़ रहा था। हाशिम और मेरे लिए कोशिश करे। नामुमकिन। कहीं माजी से फारिस की झुंझलाई हुई आवाज़ गूंजी। मुझे हाशिम पे शक है, उसी का हाथ होगा इसमें। हाशिम चाहता तो मैं बाहर होता। मैं बाहर इसलिए नहीं हूँ क्योंकि उसने चाहा ही नहीं। मामू कह रहे थे उन्हें हाशिम भाई पे शक है। मामू को ऐसा नहीं सोचना चाहिए। मैं फारिस की वजह से अपनी बीवी और बच्ची को वक्त नहीं दे पा रहा। हाशिम को मेरे अफेयर के बारे में पता चल गया। देखो क्या किया उसने मेरे साथ। उसको लगा उसके हाथ कपकपा रहे हैं। सर्दी बढ़ गई थी। वो बिल्कुल सुन सा बैठा था। पलकें भी नहीं झपक पा रहा था। वो तस्वीर तुम्हें वाकई याद है ना कि मामू के लैपटॉप के कार्ड होल्डर में ही थी? जी, मगर आपको क्यों ख्याल आया अचानक? वो एकदम चौंक कर उसे देखने लगी। वो संभल कर फीका सा मुस्कुराया। यूं ही। तुम्हारा काम कहाँ तक पहुँचा? हो रहा है। वैसे आपको ये बात अजीब नहीं लगी कि नौशेरवां भाई का अगवा इन्हीं दिनों में किया गया जब खावर यहाँ नहीं था? औरंगज़ेब अंकल ने बताया था मुझे कि खावर उनके ऑफिस और कंप्यूटर का घर का कंप्यूटर जीनियस है। वैसे ये कारदार्स का कारोबार क्या है? ये एक कार्टेल को हेड करते हैं। कार्टेल क्या होता है? फजूल सवाल मत पूछो, तुम्हें पता होना चाहिए क्या होता है। वो एकदम चिढ़ कर बोला। दिमाग इतना उलझा हुआ था कि हनीन की बातें बेजार कर रही थी। उसने जवाब में ज़ोर से हूँ कहकर रुख फेरा। मेरी तौबा जो अब आपसे कुछ पूछूं या बताऊं। हूँ। हाशिम के कदमों की आवाज़ आई तो वो ज़रा संभल कर बैठा। हाशिम अंदर आया, वहीं परेशान टेंस चेहरा लिए। सादी के पीछे आकर अलमारी खोली। सादी ने अब के गर्दन नहीं मोड़ी। सामने ड्रेसिंग मिरर लगा था। वो आईने में हाशिम को देखता रहा। उसने सेफ का कोड दबाया। चार हिंदसे सादी ने दिमाग में फीड किए। सेफ खुला तो उसने कागजात वापस रखे और उसे बंद किया। फिर से कोड दबाया। सादी ने अब के पक्का याद कर लिया। वो उसकी तारीख़ पैदाइश थी। वो चला गया और सादी कितनी ही देर हनीन के साथ खामोश बैठा रहा। उसका काम जारी था। वो भाई के चेहरे को देख भी नहीं रही थी। वो बस चुपचाप बैठा रहा। कितनी ही पुरानी बातें याद आई। अम्मी कहती थी, हाशिम का वकील क्यों उनको हर दफ़ा टाल देता है? क्योंकि वो कुछ ठोस नहीं कर रहा और वो हर बात अदालती निज़ाम पे रख देता। तब आंखों पे एतमाद की पट्टी बंधी थी, अब उसमें सुराख हो रहे थे।
क्या पता हाशिम ने वो लैपटॉप वारिस के कातलों से हासिल कर लिया और वो तस्वीर रख ली हो, मगर उसने हमें क्यों नहीं बताया? क्या पता इसमें कुछ ऐसा हो जो फारिस के लिए नुकसानदेह हो, मगर उसने हमें क्यों नहीं बताया? हर तौजीह के आखिर में वो उलझ जाता। हाशिम ने कुछ सोच समझ कर फैसला किया हो शायद। कुछ तो सोचा होगा। क्या पता ये कोई और तस्वीर हो, उसकी अपनी बेटी की। मगर नहीं, उसकी यादाश्त बहुत अच्छी थी। ये वही फ़ोटो थी। मैं अभी आई। हनीन एकदम उठी और बाहर चली गई। उसने कुछ नहीं पूछा, बस यूं ही चुप सा बैठा रहा। फिर एकदम चौंक कर सर उठाया। वो कमरे में अकेला था। गर्दन इधर उधर मोड़ी, फिर आहिस्ता से उठा और अलमारी की तरफ आया। उसकी तरबियत, उसका ईमान, सब कह रहे थे कि किसी का लॉकर खोलना गुनाह है, मगर उसका दिल कह रहा था कि आखिरी फतवा मुझसे लो, मैं कहता हूँ ऐसा कर डालो तो कर डालो। और दिल से बहस का वक्त ही नहीं था। उसने जल्दी जल्दी कोड डाला, लॉकर खोला। तस्वीर वाला लफाफा सामने था। सादी ने कपकपाते हाथों से फ़ोटो निकाली और उल्टाई। अमल और नूर। उसके दिल को धक्का लगा। ये वही फ़ोटो थी। हाशिम को बच्चे पसंद थे, वो बच्चियों की तस्वीर तबाह नहीं कर सका था। वो जो अब तक बेयकीनी के आलम में था, एकदम से उसकी आंखों में सुर्खी उतरने लगी। लब भिंच गए। मुड़कर दरवाजे को देखा, जिसके पार नीचे लाउंज में हाशिम बैठा था। एक लम्हे को उसका दिल चाहा अभी जाकर उसको गिरेबान से पकड़े और उससे पूछे कि उसने क्यों किया उनके साथ ऐसा। उसका इस सब में हाथ था। फारिस ठीक कहता था, क्यों फा कि फारिस उसको जानता था और सादी उसको बिल्कुल नहीं जानता था। मगर वो फारिस नहीं था। उसको गुस्से से बेकाबू होकर हाशिम का गिरेबान नहीं पकड़ना था, उसको कुछ और करना था। उसने वो लफाफा निकाला। उसमें मज़ीद भी कुछ तस्वीरें थी। वो उनको देखता गया और दिल हर एक पे डूबता गया। वो उस रेस्टोरेंट में फायरिंग के दौरान फ़ौरन बात की थी। खून में लथपथ ज़ुमर। अभी लोग भी इकट्ठे होना शुरू नहीं हुए थे और वो ऊपर से ली गई थी, ऊपर होटल के कमरे की खिड़की से। सादी की आंखों से नींद अब तक बिल्कुल गायब हो चुकी थी। वो साकित सांस रोके एक के बाद एक तस्वीर देख रहा था। वो पेशेवर कातिल अपने शिकार, अपनी महारत की तस्वीर अपने पास संभाल कर रखते हैं और फ़ख्र से अपना बेऐब काम देखा करते हैं। मगर उसे आज याद आया था। लफाफे की आखिरी चीज़ एक फ्लैश ड्राइव थी। सादी ने उसे उलट पुलट कर देखा, उस पर कोई टैग नहीं लगा था। बाहर निकलकर हनीन ने रेलिंग के ऊपर से झांका। हाशिम नीचे सोफे पे बैठा उंगलियों से पेशानी मसल रहा था। सर उठाया तो हना ने इशारा किया। जवाहरात मुसलसल कुछ बोल रही थी। औरंगज़ेब फ़ोन पे बात कर रहे थे। हाशिम ने उसके इशारा करने पे उठकर ऊपर आया। जिस वक्त सादी लॉकर का कोड दबा रहा था, वो दोनों बंद दरवाजे के आगे खड़े थे। नौशेरवां भाई का कमरा कौन सा है? मुझे चेक करना है कि उनका कंप्यूटर हैक तो नहीं किया गया। लैपटॉप तो वो साथ लेकर गया था, मगर वो ज़्यादा डेस्कटॉप इस्तेमाल करता है। हाशिम साथ वाले कमरे में दाखिल हुआ तो वो पीछे आई। उसने बत्ती जलाई और कंप्यूटर टेबल की तरफ इशारा किया। ऐन उस वक्त सादी दीवार के पार लॉकर में से तस्वीरें निकाल कर देख रहा था।
देख लो जो देखना है। थकान से इशारा किया। वो फ़ौरन आगे जाकर कुर्सी पर बैठी, उसे ऑन किया। आखिरी दफ़ा आपकी कब बात हुई थी उनसे? अगवा से पहले? अगवा से शायद छः सात घंटे पहले बात हुई थी। वो सोल में था और शॉपिंग कर रहा था, खुश था। वो उदासी से मुस्कुराया। हम्म अच्छा इस कंप्यूटर का पासवर्ड क्या है? पता नहीं। हाशिम ने शाने उचकाए। थका थका सा वो सोफे पे गिर सा गया। दरवाज़ा पूरा खुला था। नीचे से जवाहरात के बोलने की आवाज़ हनूज़ आ रही थी। ओके, जो भी है उड़ा देती हूँ। एडमिनिस्ट्रेटर पे पासवर्ड नहीं था, सो उसने आसानी से कंप्यूटर खोल लिया। अब वो खामोशी से कीज़ दबाती काम करने लगी। क्या आप लोग पैसे दे रहे हैं? मेरा मतलब अभी आप अपने लॉकर से कुछ निकाल रहे थे। डैड दे रहे हैं पैसे, शेरू से बढ़कर नहीं है। वो बंद आंखों को मसल रहा था। आप किसी और से राब्ता करने की कोशिश तो करें। क्या मालूम वो आपके कंप्यूटर्स और फ़ोन टेप ना कर रहे हों या सिर्फ एक खाली खोली धमकी हो। आपके तो इतने कॉन्टैक्ट्स होंगे। हम्म, मैं अपने भाई की ज़िंदगी पे रिस्क नहीं लूँगा। एक दफ़ा वो वापस आ जाए फिर मैं उन लोगों को देख लूँगा। आप लकी हैं, आपको अपने भाई को बचाने का मौका मिल गया। काश हमें भी मिलता मामू को बचाने का, तो हम भी हर रकम दे देते। वो टाइप करती कह रही थी। दूसरी जानिब खामोशी रही तो हनीन ने गर्दन मोड़ कर देखा। वो सोफे पे बैठा उसे देख रहा था। आंखों में इतनी बेबसी और कर्ब था कि हना के दिल को कुछ हुआ। सॉरी, मेरा मतलब आपको दुखी करना नहीं था, मगर हाशिम ने आहिस्ता से नफ़ी में सर हिलाया। I am sorry बच्चे, मेरी हर उस चीज़ के लिए जिसने तुम्हें दुख दिया हो। वो एकदम बहुत डिस्टर्ब नज़र आने लगा था। अलीसा का मामला मैंने गलत तरीके से हैंडल किया, फिर अभी भी मैं तुम पे गुस्सा कर गया। मुझे तुम्हारे साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था। I am sorry बेटा। आंखें बंद की, उंगलियों से पेशानी मसलता रहा। हनीन हाथ रोक कर उसे देखे गई। मैंने जो भी कहा परेशानी में कहा, मैं अपसेट हूँ। मेरा भाई मुझे बहुत अजीज़ है, मैं बहुत अपसेट हूँ। और वो फिर से बंद आंखों को मसल रहा था। हनीन दम साधे उसे तक रही थी। फिर हाशिम ने आंखें खोली, बहुत उम्मीद, बेबसी और आस से उसे देखा। अगर खावर होता तो मैं कभी एक छोटी बच्ची से दरख्वास्त न कर रहा होता, मगर मैं इस वक्त बिल्कुल मफलूज हूँ। हनीन, मदम थकी आवाज़ में वो कहता गया और वो सांस रोक के सुने गई। तुम कुछ भी करो, बस मेरे भाई को अजियत देने वालों का पता कर दो मुझे। कर दोगी ना? उसने हाशिम को पहली दफ़ा इतना कमज़ोर देखा था। उसने शायद हाशिम को देखा भी पहली बार था इस तरह, इस नज़र से। और ये वो लम्हा था जब हाशिम के लिए हनीन ज़ुल्फ़िकार यूसुफ खान का दिल पलट गया था। और ये वो लम्हा था जब मुत्तसिल कमरे में खड़े लॉकर में से तस्वीरें निकाल कर देखते साथ ही ज़ुल्फ़िकार यूसुफ खान का जहन हाशिम के लिए पलट गया था। उन दोनों के एहसासात से बेखबर हाशिम अपनी कमज़ोरी, अपने भाई को किसी दूसरे के हाथ पाकर ख़ुद को बहुत बेबस महसूस करते हुए शेरू के कमरे के काउच पे नढाल बैठा था।
हनीन ने आहिस्तगी से रुख फेर लिया। उसके अपने हाथ ज़रा से कपकपाए थे। फिर उसने कुछ पेपर प्रिंट किए, कंप्यूटर ऑफ किया और सोफे की तरफ घूमी। आप परेशान मत हो, वो अलीसा नहीं है। अलीसा ऐसा कभी नहीं कर सकती। वो एक कमज़ोर लड़की है। मैं ये भी नहीं जानती कि आप मुझसे एक्सक्यूज़ करें। मैं नहीं चाहती कि आप एक्सक्यूज़ करें। आप बड़े हैं, आपने वही किया जो आपको ठीक लगा। मगर एक दफ़ा आपको अलीसा के बारे में सोचना चाहिए। उसको पैसे देने से आपकी दौलत कम ना हो जाती, जैसे अगवाकारों को देने से कम नहीं होगी। मध्यम सा कहकर वो बाहर निकल आई। हाशिम ने मालूम नहीं सुना भी था या नहीं। वो वापस कमरे में दाखिल हुई तो सादी ने चौंक कर सर उठाया। वो हाशिम का लॉकर खोले खड़ा था। हनीन को पहले तो झटका लगा, फिर गड़बड़ा कर जल्दी से दरवाज़ा बंद करती करीब आई। ये आप क्या कर रहे हैं? ये फ्लैश चाहिए थी मुझे। जल्दी से वो लिफाफा जिसमें वो तस्वीर डाल चुका था वापस रखा, लॉकर बंद किया और उसकी तरफ घूमा। मुझे इसको कॉपी करना है। मत पूछो ये क्या है, बस मेरी ऑफिस की चीज़ है। मुझे पता है ये गलत है, मगर तुम्हारे पास कोई डिवाइस है जिस पे मैं ये कॉपी कर सकूँ? हनीन ने सर झटका, उसे एक पुरफसू लम्हे का असर ज़ाहिर किया और गहरी सांस लेकर मशकूक नज़रों से भाई को देखती आगे आई। हाशिम की स्टडी टेबल की दराज खोली, इधर उधर हाथ मारा और वापस मुड़ी तो हाथ में यूएसबी थी। क्या याद करेंगे किस सखी से पाला पड़ा था। कॉपी कर लें, कुछ दिन बाद आकर चुपचाप रख देना। आम हालात में इस चोरी पे डांट देने वाले सादी ने चुपचाप उसे लैपटॉप में लगा लिया। इसमें उनके कार्टेल के कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं, मेरे प्रोजेक्ट्स के लिए फ़ायदा मंद हैं। कार्टेल क्या होता है? वो जो चिप्स उठाकर खाने लगी रुकी, फिर सर झटका। खैर नहीं बताना बिल्कुल भी। अब आप मुझे कुछ ना बताया करें। मैं भी नहीं बताऊंगी कुछ। सर ना खाओ मेरा, बाहर जाकर मिसेस कारदार के पास बैठो। वो इस फ्लैश को कॉपी कर रहा था। जैसे ही काम ख़त्म हुआ उसने असली फ्लैश निकाली और उससे वापस लॉकर में रख दिया। जब पलटा तो वो हनूज़ बैठी थी, चिप्स उठा उठा कर मुंह में रखती हुई। तुम जाओ भी, अच्छा नहीं लगता। जब से आया उनको एक लफ्ज़ तसल्ली का नहीं बोला। ओके। वो मशकूक नज़रों से उसे देखती उठी और बाहर आ गई। हाशिम अब सीढ़ियाँ उतर रहा था। हनी ने दरवाज़ा बंद किया और उसके साथ नीचे उतर आई। जवाहरात और औरंगज़ेब मुखालिफ सोफे पे बैठे थे। पूरी रात की जहनी अजियत ने थका दिया था। Don't worry uncle, एक दफ़ा नौशेरवां भाई बखैरियत घर पहुंच जाएं तो मैं रकम को ट्रेस कर लूँगी। जवाहरात ने तेज़ नज़रों से उसे घूरा। और क्या इसमें इसी लड़की का हाथ है? नहीं, उसके हाथ इतने लंबे नहीं हैं। उसने शाने अचका दिए। फिर करीब से गुजरती मैरी एनजीओ को रोका। सुनो, तुम्हारे फ़िश फ्राइज़ तैयार नहीं हुए अभी तक। बस मैं ला ही रही थी। वैसे आजकल मैं एक कोरियन ड्रामा देख रही थी, फोर्टी नाइन डेज़। उसका एक फिलिपाइनी वर्जन भी अनकरीब बनने लगा है। क्या तुम्हारे मुल्क में भी के कल्चर मशहूर है? बहुत ज़्यादा। मैरी ने उसको देखा, फिर सुलगती नज़रों से खुद को घूरती जवाहरात को और जल्दी से वहाँ से खिसक ली। अंदर बैठा सादी अब हाशिम के लैपटॉप को खंगाल रहा था। कुछ तो मिलेगा। सरसरी सा एक एक फ़ाइल खोलता वो मायूस होने लगा था जब भला आखिर चंद डॉक्यूमेंट्स मिले जिनके नाम नहीं थे, सिर्फ नंबर्स थे और वो लॉक थे।
इन्हीं में कुछ था। उसने उनको कॉपी करने की कोशिश की, मगर ये नामुमकिन था। अब क्या करे? और तभी अगवाकारों को अगला पैगाम आया। पैगाम पढ़कर सादी तेज़ी से बाहर रेलिंग पे आया। नीचे सब बैठे थे। हनीन भी टांग पे टांग रखे पाँव हिलाती मोबाइल पे बटन दबा रही थी। उन लोगों का नया पैगाम आया है, पैसे मिल गए हैं, नौशेरवां चार से पाँच घंटे तक पहुंच जाएगा, मगर इसके पहुंचने तक वो नहीं चाहते कि हम किसी को खबर करें। वो लैपटॉप लिए नीचे उतरते हुए बता रहा था। फ्लैश जेब में थी और चेहरे पे गहरी संजीदगी थी। जहन अभी तक उलझा था। सब खामोश रहे। सादी हना के साथ आकर बैठ गया। वो लैपटॉप घुटनों पे रखे फिर से काम करने लगी। चूँकि स्क्रीन हनीन की अपनी तरफ थी तो कानों में ईयरफोन्स लगा दी और ड्रामे की किस्त चला दी। और शेरू के आने तक वो लोग बहुत दूर जा चुके होंगे। औरंगज़ेब बेबसी भरे गुस्से से बुड़बुड़ाए। जवाब में जवाहरात और हाशिम एक साथ बोलने लगे। सादी ने हाशिम को देखा तो दिल नरम पड़ने लगा। वो इतना परेशान, इतना टूटा हुआ लग रहा था और वो उसके बारे में क्या सोच रहा था, कैसे उसके लॉकर से कुछ चुरा कर ले आया, कैसे कर दिया उसने ये सब। तभी स्क्रीन पे नज़र पड़ी। अभी तो तुम कोई और ड्रामा देख रही थी। सादी ने हल्के से सरगोशी की। हनीन एक लम्हे को गड़बड़ाई। वो ये भी मेरा फेवरेट है, यूं ही दोबारा देख रही हूँ। वो खामोश रहा। उलझी हुई निगाहें स्क्रीन पर रही, जहां हनीन मनाजिर आगे आगे करके देख रही थी। आह हाशिम भाई, कोई घंटे बाद सादी ने उसे पुकारा। वो जो दरमियान में उठकर बाहर चला गया था शेरू के आने की तैयारी वगैरह, एयरपोर्ट फ्लाइट्स टाइमिंग चेक करने, अब आकर बैठा था। ज़रा चौंक कर उसे देखा। हाँ बोलो। फारिस मामू का वकील कह रहा था कि हमें अगर वारिस मामू की फाइल्स मिल जाएं तो किसी न किसी तरह हम उनके असल कातलों तक पहुंच सकते हैं। हाशिम अभी तक शदीद परेशानी का शिकार था। उसने ज़रा से शाने उचकाए। मुश्किल है, अब कहाँ मिलेंगी उसकी फाइल्स, इतना अरसा गुजर गया। तुम कोशिश कर लो, मगर मुश्किल लगता है। समझ रहे हो ना? जी बिल्कुल समझ रहा हूँ अब। ज़रा सा इस बात में सर हिलाया। हाथ में नामहसूस अंदाज में जीन्स की जेब को छुआ जहाँ फ्लैश मौजूद थी। हाशिम अब मोबाइल देखने लगा और सादी गाहे बगाहे एक संजीदा नज़र उसके चेहरे पर डाल लेता। बार बार वो दिल में हाशिम की तरफ सफाई पेश करता था। वो सारी सफाइयाँ दम तोड़ने लगी। रात की तारीकी में उसके एतमाद का खून भी आहिस्ता आहिस्ता रसने लगा और रस रस कर बलाखिर उसने एतमाद के लाशे को अधमुआ कर दिया। उसके अपने घर का सफाया दिन को कैसे हो पाया, वो जो शब भर शहर की खुद निगरानी करता रहता है। सुबह सूरज निकलने और हर सू रोशनी फैलने तक वो लोग वहीं लाउंज में बैठे रहे। नाश्ते की ट्रॉलीज अब मैरी और फियोना लेकर आ रही थी। जब बैरूनी दरवाजे पे हलचल मची। हाशिम शेरू को एयरपोर्ट से लेकर आ गया था। जवाहरात और औरंगज़ेब तेज़ी से उसकी तरफ लपके। सादी हनूज़ खामोश सोच में डूबा बैठा था और हनीन वो जूस के घूंट घूंट पीती तीखी नज़रों से दोनों माँ बाप को अपने बेटे को गले लगाते देखती रही। वो वाकई थकान का मारा लग रहा था। माथे के ज़ख्म पे बैंडेज लगा था। आंखें रोई रोई थी। ज़बरदस्ती मुस्कुराता माँ से गले लगकर अलग हुआ तो उन दोनों बहन भाई को बैठे देखकर चौंका। फिर फ़ौरन हाशिर की तरफ देखा। हनीन कंप्यूटर्स में अच्छी है। हम इन लोगों को ट्रेस करने के लिए इसकी खिदमात ले रहे थे, उसने वजाहत दी। तो क्या आपने पैसे वापस हासिल कर लिए? वो हैरत से पूछता सोफे पर बैठा। औरंगज़ेब एक तरफ और जवाहरात दूसरी तरफ बार बार नम आंखों को पूछती। औरंगज़ेब गो के अपने तासुरात को सख्त रख कर ही बैठे थे, मगर अंदर से वो नरम पड़ चुके थे। नहीं, हाशिम मुस्कुराते हुए बलाखिर और वापस आते एतमाद के साथ सामने वाले सोफे पर बैठा। हम तुम्हारे आने से पहले उनका ताक़ुब करके तुम्हारी जान ख़तरे में नहीं डाल सकते थे, मगर हनीन कह रही है कि वो उन लोगों को ट्रेस कर सकती है। तो क्या उन दोनों को कॉल करने पे उन्होंने मुझे ये ज़ख्म दिया? बिगड़ कर कहते उसने पेशानी के ज़ख्म की जानिब इशारा किया। उसे सादी का यहाँ होना सख्त नागवार गुजर रहा था। जवाहरात ने उसका हाथ अपने हाथों में दबाया। हाशिम ने तो बस यूं ही इनको बुला लिया। साथ ही जताती नज़र हनीन पे डाली और फिर शेरू के माथे के बाल हटाकर बैंडेज ठीक करने लगी। वो एकदम बहुत खफा नज़र आने लगा था। आप लोगों ने मुझे बचाने में इतनी देर क्यों लगाई? जानते हैं मेरा क्या हाल था उधर? कितना खौफ मैंने महसूस किया। क्या पैसे मुझसे ज़्यादा अहम थे? ऐसा नहीं है शेरू। औरंगज़ेब ने भी हौले से उसके कंधे पे हाथ रखा, मगर उसने कंधा झटक दिया। हनीन ने जूस का गिलास रखा और खनखारी। आपने इनकी शक्लें तो देखी होंगी नौशेरवां भाई? हाँ। चलें ये अच्छा हुआ, क्योंकि वैसे उन लोगों को ट्रेस करना मुश्किल है। असल में मेरी कोरिया के एक पुलिस चीफ से बात हुई है। सादी ने चौंक कर हना को देखा जो पूरे एतमाद से नौशेरवां को देखती कह रही थी। उनको दो लोगों पे शक है। ये दोनों नामवर मुजरिम हैं और दोनों कल रात अमेरिका मुंतकिल हो गए हैं। अफसोस कि अब ना हम उनसे रकम वापस ले सकते हैं, ना ही उनको पकड़ सकते हैं। आप बस उन दोनों की तस्वीरें देखकर कंफर्म कर दें कि आपको पकड़ने वाले गिरोह का सरगना कौन था। हैरान मत हो हाशिम भाई, मुझसे ज़्यादा कोरियन लोगों को कौन जानता है? उसने दो प्रिंट आउट सामने किए। दो कोरियन मर्दों के क्लोज़अप सबके सामने हुए। हाशिम बेचैनी से आगे हुआ। मुझे बताए बगैर तुम कैसे किसी से बात कर सकते हो? अगर वो शेरू को नुकसान पहुंचाते तो? सादी ने एक चुभती हुई नज़र हाशिम पे डाली, मगर बोला कुछ नहीं। क्या सिर्फ शेरू की जान अहम थी और अमल और नूर के लिए कोई अहम नहीं था? बताती हूँ, पहले शेरू भाई कंफर्म तो कर दें कि इनमें से कौन था वो। नौशेरवां ने बारी बारी दोनों के चेहरे देखे, फिर दाएं वाले पे ठहरा, आंखें सुकेड़ी। यही था, बिल्कुल यही था। श्योर? हनीन ने गौर से उसकी आंखों में देखा। सौ फीसद। मगर अब ये कहाँ होगा? हनीन ने गहरी सांस ली, जैसे कंधों से कोई बोझ उतर गया हो, और फिर मुस्कुराई, शरारत से, मासूमियत से।
ये आजकल अमेरिका में है, फ़िल्म की शूटिंग के लिए। ओह सॉरी शेरू भाई, मगर ये ली मिन हो है, कोरिया का दूसरा बड़ा एक्टर। ये पहली तस्वीर उसकी प्लास्टिक सर्जरी से पहले की है, दूसरी सर्जरी के बाद की। कमरे में एकदम खामोशी छा गई। किसी को उसकी बात समझ में नहीं आई थी। नौशेरवां का रंग सफ़ेद पड़ने लगा। नौशेरवां भाई, आप खुद बताएंगे या मैं बताऊं कि अपने आप को आपने खुद ही अगवा किया था और वो तावान की रकम वो भी आपके ही अकाउंट में है। शहरात का शेरू का कंधा मसलता हाथ रुक गया। औरंगज़ेब बेइख्तियार आगे को हुए और हाशिम बिल्कुल साकित बैठा रह गया। क्या बक, बकवास है? शेरू हकलाया। बेयकीनी सी बेयकीनी थी। सारे ज़हीन लोगों का एक मसला होता है, उन्हें लगता है कोई उनको बेवकूफ़ नहीं बना सकता। इसीलिए मैंने अपने शक की तस्दीक का इंतज़ार किया, जो कि अब हो गया। तस्वीरें लहराई। ये मत कहिएगा कि सारे कोरियन एक से लगते हैं, तो आपने गलत बंदे की तस्वीर की तस्दीक कर दी। कोरियन भी उतने ही मुख्तलिफ होते हैं जितने कि हम। तुम क्या कह रही हो, तुम्हें खुद भी इल्म है? शवरात दांत पीसती घराई। सादी बिल्कुल चुप बैठा था। मुझे ही तो इल्म है मिसेस कारदार। शेरू भाई कभी भी अच्छे क्रिमिनल नहीं बन सकते क्योंकि उन्होंने चंद गलतियां कर दी। जो पहली वीडियो भेजी तावान की रकम के लिए और दूसरी जिसमें माथे पे ज़ख्म था, दोनों में उनका रोना मुझे सॉरी मगर अदाकारी लगता था। और you know मैं इतने मुल्कों और कल्चर्स के ड्रामे देख चुकी हूँ कि अदाकारी को मुझसे बेहतर जज नहीं कर सकते आप लोग। सो मैंने वीडियोस की तारीख चेक की, वो दोनों तीन दिन पुरानी थी, ज़ख्म वाली भी। शेरू भाई को अंदाज़ा था कि हाशिम भाई अपने जानने वालों को फ़ोन ज़रूर करेंगे, इसलिए उन्होंने दो वीडियोस तैयार कर ली। अगवा से चंद घंटे पहले अगर उनकी हाशिम भाई से बात हुई थी तो ये वीडियोस तो इससे भी पहले की थी, सो जाहिर हुआ कि जाली थी। मगर आपको ये वीडियोस कोरिया में तैयार करनी चाहिए थी, क्योंकि एक और प्रिंट शुदा सफ़ा लहराया। इसमें शेरू की वीडियो का स्टिल इमेज था। यह जो आपके पीछे दीवार पे स्विच नज़र आ रहा है, ये आम पाकिस्तानी स्विच जैसा है, जबकि कोरिया में स्विच खुले खोखले होते हैं, अंडे के आधे छिलके की तरह। प्लग उनके अंदर डाला जाता है। ये कोरियन स्विच नहीं है। और वीडियो का एक और स्टिल इमेज मुस्कुराते हुए सामने लाई। छत पे कोई फायर अलार्म नहीं है, जबकि कोरियन घरों में छत पे फायर अलार्म ज़रूर होता है। आपने लकड़ी का फर्श, स्लाइडिंग डोर, हर चीज़ परफेक्ट रखी, मगर 111 कोरियन ड्रामे और फिल्में देखना कोई मजाक नहीं है। सो मैंने आपके कंप्यूटर की हिस्ट्री हैक चेक की। एक और कागज़ उनके सामने मेज़ पे रखा। अब वो खड़े खड़े बाकी कागज़ हाथ में पकड़े बोल रही थी और सब उसको सुन रहे थे, हक्का बक्का। पिछले हफ्ते मैं ये वो तमाम वेबसाइट्स हैं जो आपने खोली, अपना फ़ेक अगवा करने के तरीके वगैरह वगैरह। और आपने वो फ़ेक किडनैप वाले बहुत से अमेरिकी ड्रामे और फिल्में भी देखी, क्योंकि आजकल ये अमीर माँ बाप के बिगड़े बच्चे का ख़ुद को अगवा कर लेना हर दूसरे अमेरिकी ड्रामे में हो रहा होता है। ये रहे उन तमाम ड्रामों और फिल्मों की लिस्ट जो आपने डाउनलोड कर रखे थे। ओ हाँ, और वो अपना कान काट कर भेजने वाला आइडिया, वो स्कैंडल से था ना? इसमें ड्रोइल की बेटी ने तो वाकई अपना कान भेज दिया था, मगर मुझे मालूम था इसकी नौबत नहीं आएगी। मगर आपने सिर्फ वो किस्त देखी थी, मुझे तो वो एक मॉन्स्टर भी अपनी औलाद से मोहब्बत करता है वाला डायलॉग भी याद था। नौशेरवां धुआं धुआं होते चेहरे के साथ बैठा था, जैसे कुछ डस गया हो उसे। औरंगज़ेब के लब भींच चुके थे, कनपटी की नसें उभर आई, सुर्ख होती आंखों से उसे देखा। हाशिम अभी तक सुन था। ऐसा कुछ नहीं है, झूठ बोलना बंद करो। मेरे ही घर में तुम मेरे बेटे के बारे में क्या बोले जा रही हो? जवाहरात गुस्से से कांपती आवाज़ में बोलने लगी। अगर ऐसा कुछ था तो तुम उसी वक्त बताती। अगर मैं ये सब आप लोगों को तब बता देती तो आप फ़ौरन शेरू भाई को फ़ोन करके कंफर्म करना शुरू कर देते और या वापस ही ना आते। और मुमकिन था कि मैं ही गलत होती तो मुझे तस्दीक तो करनी थी ना। क्यों भाई? महजूज होते हुए अंदाज में आंखें घुमाकर सादी को देखा। वो हर शय से बेनियाज चुपचाप बैठा था, उसे कुछ भी मज़ीद हैरान नहीं कर सकता था। बाकी सब भी खामोश थे। हाशिम बिल्कुल शल, औरंगज़ेब जब्त किया और जवाहरात बेचैन कभी इधर देखती कभी उधर। नौशेरवां का चेहरा धुआं धुआं हो रहा था, मगर वो शौक से निकल आया था। बदिक्कत खड़े होते उसने चिल्लाने की सही की, मैं मैं तुम्हारा मुंह नोच लूँगा, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझ पे इतना घटिया इल्ज़ाम लगाने की? तमीज़ से बात करो मेरी बहन से। सादी एकदम तेज़ी से उठा, सुलगती नज़रों से शेरू को देखा और फिर हना को। चलो अभी से क्यों, अभी तो शेरू भाई की क्लास शुरू होनी थी। हनी ने मुंह बनाया, मगर सादी दरवाजे की तरफ बढ़ चुका था, सो उसने शाने अचकाए। नौशेरवां को मुस्कुरा कर देखते बाल झटके और सादी के पीछे होली। आप लोग चुप क्यों बैठे हैं? उस पागल को किसी ने टोका क्यों नहीं? मैं इतनी तकलीफ से गुजर कर आ रहा हूँ और निकलते हुए उन्होंने नौशेरवां को बुफर कर चलाते सुना, मगर किसी और की आवाज़ नहीं आई। सब खामोश थे। बरामदे में आकर सादी नीचे चला गया ताकि कार उधर ले आए। हनीन सतून के साथ खड़ी होगी। बाहर सुबह ताज़ा दम ही उतर रही थी, हवा आ रही थी और धुंध भी फैली थी। हनी ने कोट की हुड सर पे गिरा दी। तभी अकब में दरवाज़ा खुला। वो चौंक कर मुड़ी। एक लम्हे को दिल धड़का कि कहीं वो वाकई मुंह नोचने ना आ गया हो, मगर हाशिम आहिस्ता से दरवाज़ा बंद करता बाहर आया। उसने स्वेटर तक नहीं पहना था। बाहर आने के बावजूद उसको सर्दी नहीं लग रही थी। चेहरा सफ़ेद और थकान ज़दा था। थैंक यू बेटा, तुम दोनों का कि तुम लोग पूरी रात हमारे साथ रहे। वो किस दिक्कत से बोल पा रहा था। हनीन को अंदाज़ा था उसके दिल को कुछ हुआ। कोई बात नहीं हाशिम भाई। शेरू से आंखें घुमा घुमा कर बात करती वो कोई और थी और ये इतनी नरम कोई और थी। मुझे बताओ किस तरह तुम्हें इस फेवर का बदला दे सकता हूँ? कोई चीज़, कोई काम, कुछ चाहिए तुम्हें? अपने गिर्द बाजू लपेटे और सर पे गिराए हना ने नरमी से मुस्कुराते नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, कुछ भी नहीं, मैं अपने सारे मसले खुद हल कर लेती हूँ या अपने भाई को कह देती हूँ।
कभी कभी इंसान अपने भाई को भी एतमाद में नहीं लेता। मुझे आज अंदाज़ा हुआ है। अगर कोई भी ऐसा मसला हो जो तुम सादी को भी ना बताना चाहो तो मुझे कॉल कर लेना। जैसे तुम लोग मेरी एक कॉल पे आए हो, मैं भी आऊँगा। ओके। धुंध आलूद सुबह में फिर से वही फसू छाने लगा। दूर कहीं किसी ने मौसीकी की ताल छेड़ी थी। बदिक्कत वो हाशिम पे निगाहें जमाए मुस्कुरा पाई। ओके, लेकिन अगर मेरे कॉल करने पे आपने पूछा कि कौन हनीन, तो ऐसा नहीं होगा। फिर वो ठहरा। सुनो, अलीसा से कहना मुझे कॉल कर ले, मैं उसकी फ़ीस की रकम उसे भिजवा दूंगा। वो एकदम चौंकी। आप आप उसकी फ़ीस भरेंगे? खुशी से उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। मैं इतना बुरा भी नहीं हूँ जितना तुम मुझे समझती हो। सते हुए चेहरे से वो मुस्कुराया। सादी हॉर्न दे रहा था। वो हाशिम को खुदा हाफिज़ कहकर जीने उतरती नीचे आई, फ्रंट सीट पे बैठी अपनी परफॉर्मेंस याद करके खुद ही हंसी। क्या आपने देखा मैं किस तरह बोली? थोड़ा सा दिल धड़का था मेरा, हाथ भी काम पे, मगर जब मैं बोली तो वाओ, बिल्कुल हीरोइन लग रही थी मैं। और पता है हाशिम भाई कह रहे हैं कि वो अलीसा की फ़ीस। सादी खामोशी से ड्राइव करता कार आगे ले गया। हाशिम बरामदे में खड़ा उन्हें देखता रहा, सख्त सर्दी और धुंध में यहाँ तक कि कार दूर चली गई। फिर वो वापस अंदर आया। क्या ये सब सच था? तुमने अपने बाप को बेवकूफ़ बनाया? तुम? औरंगज़ेब खड़े चिल्ला रहे थे। जवाहरात हनूज़ परेशान मुस्तरी बैठी थी और नौशेरवां उनके मुकाबिल खड़ा था। आप लोगों को उस पागल लड़की की बात पे एतबार है, वो और सादी, ये लोग हमेशा मेरे घर में फसाद करते हैं। वो सादी तो। हाशिम भाई, आपने उसको दो थप्पड़ क्यों नहीं लगाए जब वो ये सारी बकवास कर रही थी? हाशिम को आते देखकर वो तैश से चीखा था। खामोश हाशिम कदम कदम चलता उसके करीब आया, उसके मुकाबिल खड़ा हुआ, अंदर तक उतरती निगाहों से उसका चेहरा तकता रहा और फिर एक ज़ोरदार थप्पड़ उसके मुंह पे मारा। नौशेरवां लड़खड़ाकर पीछे हुआ, हैरत से गुंग। उसने अपने सुर्ख गाल पे हाथ रखा। काश मैं तुम्हारा नहीं, सादी का भाई होता। न गुस्सा न नाराज़ी, सिर्फ दुख से एक एक हर्फ अदा किया। पैर से मेज़ को ठोकर मारी। हनीन के प्रिंट करदा कागजात बिखर कर ज़मीन पे गिर गए और आगे बढ़ गया। नौशेरवां गाल पे हाथ रख बेयकीनी से उसको सीढ़ियों पे ऊपर जाते देखने लगा, फिर रुख मोड़ा। औरंगज़ेब सुर्ख चेहरा लिए उसे घूर रहे थे। हाँ, क्या है मैंने ये सब? गाल से हाथ हटाकर वो गुस्से से चिल्लाया। ये सब आपकी वजह से हुआ है। ऐसे हाथ रोककर पैसे देते हैं मुझे जैसे मैं सौतेली औलाद हूँ। हाँ, आपका भी दिल चाहता है कि मेरी जगह ये ये दरवाजे की तरफ इशारा किया जहाँ से हनीन निकली थी। ये लड़की आपकी बेटी होती। इन्हीं लोगों की बातों पे ज़्यादा यकीन है ना आपको? ये शादी ज़्यादा पसंद है ना आप तीनों को? लाल भभूका होता बोलता वो दो कदम पीछे हटा। आंखों में आंसू आ गए थे।
दफ़ा हो जाओ मेरे सामने से। वो भी तैश से चिल्लाए थे। हाशिम ने गोया कान बंद किए, ऊपर अपने कमरे में कदम रखा और दरवाज़ा बंद कर लिया। शेरू ने बेबसी से उसके बंद दरवाजे को देखा। आंसू बहना तेज़ हो गए। वो मुड़ा और कफ से आंखें रगड़ता सीढ़ियाँ चढ़ता गया। अपने कमरे में आकर दरवाज़ा धार से बंद करके वो कंप्यूटर टेबल के सामने आया तो स्क्रीन को देख कर रुका। बंद स्क्रीन पे एक स्टिकी नोट चिपका था जिस पे हनी ने लिखा था, नकल के लिए भी अकल की ज़रूरत होती है। गेम ओवर शेरू भाई। साथ में ज़बान चढ़ाती स्माइली भी थी। उसने नोट झपट कर मुट्ठी में मरोड़ा, कब से दोबारा से आंखें रगड़ी। अब उनमें खून उतर रहा था। इतना लंबा ड्रामा और सब बर्बाद किया था। आज फिर उसी सादी ने अपनी बहन के ज़रिए मेरे घर में फसाद डाला। मैं कसम खाता हूँ, एक दिन मैं सादी यूसुफ को अपने हाथों से गोली मारूंगा। और डेढ़ साल गुजर जाने के बाद भी नुशेरवा को अपनी कसम याद थी। बाहर औरंगज़ेब जवाहरात पे चिल्ला रहे थे, एक लफ्ज़ भी उसकी हमायत में बोला तो मैं समझूंगा तुम भी उसके साथ मिली हुई थी। अपने बेटे से कहो सुबह दस बजे तक मेरी सारी रकम मेरे अकाउंट में वापस पहुंचा दे, वरना। बाहर सूरज की किरणों ने धुंध में से रास्ता बनाना शुरू कर दिया था। यहाँ से दूर उस छोटे बागीचे वाले घर में हनीन सोने जा चुकी थी और सादी अपने कमरे में बैठा लैपटॉप पे वो फ्लैश लगाकर देख रहा था। उसमें वही तस्वीर थी जिनकी प्रिंट शुदा शक्ल वो लॉकर में देख चुका था और दो ऑडियो फाइल्स थी। एक में फारिस कह रहा था कि अब जुमर होटल की बजाय रेस्टोरेंट आए। दूसरी ऑडियो तवील थी। सादी ने प्ले की। पहली दफ़ा सुना तो वो सुन रह गया। जुमर ठीक कह रही थी, फारिस ने उसे वाकई ये सब कहा था। तो क्या हाशिम की तरह फारिस भी उससे झूठ बोलता आया था? दूसरी दफ़ा उसे सुना तो मज़ीद सदमा लगा। फारिस ये सब कैसे और क्यों? तीसरी दफ़ा सुना तो बेयकीनी घबराहट में बदलने लगी। क्या उसके गिर्द सब झूठ बोलने वाले मौजूद थे? फिर सच्चा कौन था? चौथी दफ़ा पे कोई अजीब सा एहसास होने लगा, कुछ गलत था। चंद अल्फाज फारिस इस तरह नहीं बोलता था। वो बार बार ऑडियो दोहराने लगा, इतनी दफ़ा कि उसे गिनती भूल गई। चेहरे पे बस एक चौंक जाने का एहसास नज़र आ रहा था। वो फारिस नहीं था। बहुत गौर करने पे उसे एहसास हुआ था कि लहजे में हल्का सा, बस हल्का सा फ़र्क था। पहली दफ़ा सुनने में उसे भी वो फारिस लगा था और जुमर, वो चौंका। जुमर ने तो वो ऑडियो बस एक ही दफ़ा सुनी थी। ओह, ढाई साल से बिखरे टुकड़े अब पज़ल में जुड़ने लगे थे और जो शक्ल सामने आ रही थी वो बहुत भयानक थी। वो हाशिम की शक्ल थी। और ये था इसका सेकंड पार्ट। होप सो कि आप लोगों को पसंद आया होगा और यकीनन आप लोगों ने मेरी तरह एंजॉय किया होगा। और मैं हैरान हूँ वो कैसे लॉकर तक पहुँचा और ये नुशेरवा ने ड्रामा किया। मुझे लग ही रहा था, मुझे पता था हनीन इतनी वो आराम और रिलैक्स में इसीलिए है कि उसको पता है कि उसने ड्रामा खुद किया है। अब बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन होनी है आगे के उसका कत्ल होगा औरंगज़ेब का, और वो किस तरह से होगा ये अब हम पढ़ेंगे आगे अगली एपिसोड में। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।